आज की जो मारी क्लास रहेगी B.E.S.K.G. 172 ठीक है भारतिय दर्शन के मूल सिध्धान ठीक है अगर मैं इसमें बात करूँ इसमें आज जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ चेप्टर नमबर 4, चेप्टर नमबर 5, ठीक है, चेप्टर नमबर 6, चेप्टर नमबर 7, चेप्टर नमबर 8, चेप्टर नमबर 9 और चेप्टर नमबर 10 याणि एक ही class में मैं आप सभी को chapter number 4 से ले करके chapter number 10 तक पढ़ाने वाला हूँ याणि blog number 2 है, पूरा blog एक ही वीडियो में मैं पढ़ाने जा रहा हूँ इससे पहले जो पहला ऊफ़च फलोक था जिसमें chapter number 1, chapter number 2, और chapter number 3 था ठीक है उसको मैंने पढ़ा दिया है अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाते हैं तो आप दारिफ्ट जा करके चैनल पर जरूर देख सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा चैनल पर आना पड़ेगा और चैनल पर आने के बद आपको सिधा प्ले लिस्ट म पूरा ब्लोक यानि पहला जो ब्लोक है, मैंने पढ़ा रखा है, आप लोग जा करके उस वीडियो को जरूर देख सकते हैं, जिसमें मैंने तीन चप्टर शुरुआत के मैंने पढ़ा रखे हैं, आज हमारा चप्टर नमबर चार से लेकर के चप्टर नमबर दस तक रहेगा, ठीक है, और आज का जो मारा चप्टर है का स्टार्टिंग में देखे हैं क्या है, चप्टर नमर फोर क्या है, चार वाक दर्सन का सुरूप और प्रमाण विचार क्या है, तो देखेगा इसमें चार वाक दर्सन का सुरूप क्या है, यह जो चार वाक दर्सन है, इसका गोर नास्तिक चार भूतों की उत्पत्ति श्रिष्टी अनि स्वरवादी शरीर ही आत्मा पाप पून का निसेद पुनर जनम स्वर्ग नरक का निसेद केवल प्रतेक्ष प्रमाण को मानिता इस चार वाक दर्सन के क्या क्या सुरूप है और उसी में दे रखा है प्रणाम वि चार क्या है तो खास तोर से अगर में बातूं एक्जाम के पॉइंट अब देखेंगे तो इसमें चार वाक जो है दर्सन का ज़र शुरूप है क्योंकि एक काफी इंपोर्टेंट है जो कि एक जाम में आप से पूंचा जा सकता है और एक चीज मैंने शुरू में पहले ही आ और सो में से 35 नमबर आपका पासिंग मार्क रहेगा इस चीज को या जरूर रखिएगा ठीक है इस एक जाम की जो टाइमिंग है थ्री हावर्स रहने वाली है हो सकता है ठीक है चलिए हम इसका देख लेते हैं देखेगा तो यहाँ पर आईएगा क्या है चार वाक दर्सन का पुरानों मिलता है जो चार वाक दर्सन है इसके बारे में हम लोगों को बेदों में बहुत बहुत गरंतों में और जो पुरान है उसमें देखने को मिलता है इसके अत्रिक चार वाक दर्सन की प्राचिंतम इस बात से भी पता चलता है कि अन्य भार्तिय दर्सन में चार वा भाख का विकास अन दर्शनों सेरे इस कह सकते हैं सबसे पूरानी जो फिलोस्थी है अगर हम इंडियन फिलोस्थी या भाल फिये दर्शन को पढ़ेंगे इसमें चारवाद दर्षन बहुत पूराना है क्योंकि जितने भी दर्षन आये हैं उन सभी दर्षनों में इस दर्षन का कह सकते कि खंडन किया गया है यानि इसकी बातों को बाती की तब से पूरानी जो फिलोस्पी यानि जो दर्षन है वो कह सकते हो कि चार वाग दर्षन है ठीक है अगर प्र चार वाग दर्सन उसका जो शुरूप है यानि उसका जो शुरूप मैंनि उसका आकार परकार जो है उसके जरिये हम इस दर्सन को समझे सकते हैं तो देखेगा चार वाग दर्सन के सूत्र देखेगा सबसे पहले क्या इसमें दे रखा है जो चार वाग दर्सन है इसका काउन क वागर हम सूत्रों की बात करें तो देखेगा, चारवाक दर्सन के बारे में विद्वाणों हो ने अलग अलग विचार किये हैं, उन लोगों ने अलग अलग विचार परगेट किये हैं, यईकनि कोई फिक्स किताब भूक नहीं लिखी गए यानि यह जो दर्सन है यानि यह जो फिलोषपी है उसको लेकर उसका कोई गरंथ नहीं है यानि कोई किताब उप्राप्द नहीं है ठीम है? परंतु इस सूत्रों का पता आज तक नहीं चला है यहीं जो चार वाक दर्सन है भाईया यह बहुत पुराना है पहली बात तुए रही और इसको ले करके अलग-अलग आदमी अलग-अलग बात कहता है ठीक है और इतना पुराना है कि इसके बारे में कोई किताब उताब है न इनके उसमें हमें देखनों की मिलता है ऐसी इस्तिती में यहां विचार मस्तित्स में आता है और सूत्रों के अभाव में चार वाक दर्सन विचारों का कैसे पता चलता है भारतिये दर्सन पधती में दृष्टी पात करने में इसका उत्तर प्राप्त होता है इसके बारे मे हमारे पास लिखा हुआ कुछ है नहीं इसलिए जो बिद्वान है हालग-अलग बिद्वान इसके बारे में अलग-अलग बाते कहते हैं भारतिय दर्शन पधती अपने पक्ष या उपर्चन करने से पहले पूर्व प्रतक्ष उपस्तित करती है बाद में उसको योपती पूर उसका खंडन करती है किसी प्रमार यह मौलिक ग्रंथ के अभाव में अन्य दर्शन से पूर्व प्रतक्ष रूप में जो तत्थ प्राप्थ होते हैं उसे हम चारवाग-दर्शन की बीसाय में पता ज़ता है यानि कहें यह दर्शन इतना पूराना है कि जितने अन्य दर्श सनाए है उन दर्शनों में कह सके इसके बारे में हमें लेकर के नहीं लिखी गई है इसलिए कह सकते हैं इसके बारे में बहुत जदा एक परकार से यानि समझ नहीं आते या आलग अलग बाते करते हैं चार वाग दर्शन जो सूत्र है, अगर हम इसकी बात रहे हैं, सम्मदित, हमें अन्य भारती दर्शन से प्राप्त होते हैं, यह सूत्र इस प्रकार हैं, जैसे अगर आप देखोगे पिर्थभी, जल, तेज, और यह चार तत्त हैं, यह दर्शन कहता है कि चार तत्तों की बात करता है ठीक है जो यह दर्षन है किसी बात करता है यह कहता है कि चार तत्व कौन कौन से हैं वह एक तो भाई आप पिर्थभी दूसरा है जल तीसरा है तेज और चोथा है वाई ठीक है अर्थात पिर्थभी आदि के समू को शरीर, इंद्रियों और विषय कहा गया है इस दर्सन की अगर बात नहीं है। ये दर्सन एक परतार से चार सुस्चरों की बात करता है चार तत्त की बात करता है। बुलबुले के समान उत्पन और नस्थ होते हैं यह करें जैसे पानी का बुलबुला उठता है और खतम हो जाता है उसी प्रकार से जो जीव है वो भी आता है और नस्थ हो जाता है यह दर्सन इस बात की कहता है ठीक है अगर हम लोग बात रहें इन्हीं सूत्रों में चारवा दिया होगा लेकिन आज उसके बारे में हमारे पास जो ग्रंथ है वो उपलग्ध नहीं यानि चार वाग्ध दर्शन कह सकते हैं चार सुत्रों की बारे में बताता है चार कौन-कौन से सुत्र मैंने बता है पहला भाईया पिर्थभी है दूसरा जल है तीसरा तेज है और चौ जीव मतलब जैसे कोई भी हम लोग है उत्ता है बिल्ली एकर को सहाथी है यह पानी के बुलगुले के समान उत्पन होता है और नस्थ हो जाता है यह खतम हो जाता है जिसे पानी का बुलगुला नहीं उत्ता है पानी में उत्ता बुलगुले उत्ते है उसी प्रकार से जीव भी है वैयो क्या होता उत्पन होता और खतम हो जाता है ये दर्शन इसी बात को बात कहता है ठीक है और अगर हम इस दर्शन की बात में इस दर्शन को लेकर के हमारे पास कोई भी गरंत ने यानि कोई किताब उताब हमारे पास नहीं है इसके सूत्रों को लेकर के परंतु आस्तिक हैं अपनी स्थूल भावतिक दृष्टी से उन्हें जो कुछ देखा वही सत्यमाना है चार वाक दर्शन के जीवन संसार इस्वर आधिसे संबंदित विचारों को हम इनी सूत्रों अन्नथा ग्रंथों में उल्लेख हुए समझते हैं चार वाक दर्शन से संबंदित तत थे हमें इस प्रकार समझ सकते हैं चार वाक दर्शन के तत थे क्या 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 तो पहले भाईया एक घोर नास्तिक दर्शन है यानि क्या है घोर नास्तिक दर्शन है ठीक है जैसा कि पहले कह चुके हैं कि चार वाक दर्शन अपनी आखों से जो चीजें दिखें उस पर विश्वास करता है, क्या भया जो चीज आंग से दिखाई दिती उसी को मानता है, यह कह सकता है कि जो चीज आंग से दिखाई ने दिती उसको मानता ही नहीं है, तो चार वाग दर्सन क्या नास्तिक दर्सन है, घोर नास्तिक दर्सन है, यह घोर नास्तिक है, चार वाग द द्रिष्टी, जनि द्रिष्टी में कोई भी गरंत हाएसा नहीं है, जिसको परमाद में सुहिखार करता हूँ, बेद को कलपना और पाकठंडियों का अश्रप्साब बताता है। पहली बात हो गया, दूसरी बात क्या है? चार भूत से उत्तपत शिस्ठी है, यह एक कहता है, देखो, यह खास बात है, जो चार अधर सिस्टी है, एक कहता कि जो दुनिया है, शिस्टी जो है, वो चार चीज़ों से बनी हुई है, ठीक है? चार nella के अनुसार, जगत की रचना जगत यानि जो भाया पूरा संसार है वो चार चीजों से मिलकर के बना है जिसे पिर्थभी, जल, तेज और वायू से हुई है यानि ये दर्शन कहता कि जो स्विष्टी है जो दुनिया है वो चार चीजों से मिलकर के बनी है ये भाया पिर्थभी से मिलकर के बनी है जल से मिल वाइव से मिल करके बनी है तेज से मिल करके बनी है चूงकि चार वाग की अनुसार प्रतेक्षि प्रमार है बहिया जो कुछ दिखता वो यहीं मानता है जैसे आद microw पर करता है जैसे अगर बात करेंगे कि ढ़र भाई ऑगर जैसे भूत प्रेत पर करता है एगर अगर हम इस अर्प फ्रेट पप पुन इस पर कौई विश्वास नहीं करता है यह pratyak यह इस ओर आत्मा शरीर इस फर कोई विश्वास नहीं करता दर्शन जो भया आकास की सिध्धी पर्टेइच से नहीं होती है। ये कहता है कि जो पूरी दुनिया है और चार टत्वों से मिल करके बनी है। दर्सन कहता अगला अनिस्वर वादी है यानि इसका इस्वर में किसी प्रकार का कोई विश्वास नहीं है ठीक है चार वाग दर्सन भूत को ही स्रिष्ठी का कार्ण मानता है इन चार भूतों के अत्रिक्त वह किसी अनि को स्रिष्ठी का स्विकार नहीं करता है अन्य भारतिय इस्वर को किसी न किसी रूप में मानते हैं, लेकिन यह भगवान को मानता नहीं है, यानि इसका इस्वर में किसी प्रकार का विश्वास नहीं है, क्या है, ये इस्वर को पूरी तरे से खारिज कर देता है, डिनाई कर देता है, ठीक है, नहीं मानता है, ठीक है, परंतु चार वाक दर्थन ठीक है अगर बात करें तो इस्वर कि श्षित को स्वविकार नहीं करता है परमातमा नहीं है यह ऐसा कुछ नहीं होता है श्रिष्टी रथना का अधहार भूत्य पदार्थ का ऐसा सुभाव की कि töढ़ रात नहीं करें और जो लोग कहते हैं कि पूरी दुनिया को भगवान ने बनाया है भगवान पूरी दुनिया चला रहे हैं इस बात का पूरी तरह से क्या करता है था खंडन कर देता है इस बात को नहीं मानता है यह क्या है अनि इस दर्शन का किसी प्रकार से इस वर में विश्वास नहीं है परमात्मा को नहीं मानता है आत्मा को नहीं मानता है यह इसको नहीं मानता है सिरफ चारे चीज़ को मानता बाकी नहीं मानता अगला क्या सरीर यही आत्मा है अगला इस दर्शन का क्या सिद्धानता जी सरीर को ही यही आत्मा को ही सरीर मानता है चार वाक कामत सरीर से भिन आत् तुत नहीं है यह सिरफ सरीर को मानता है सरीर के घटक उसका निर्मार करने वाले भोतिक तत्तों के अत्रिक आत्मा नामा किसी भी पदार्थ को यह मन ही मानता है यह सिरफ सरीर को मानता है ठीक है जो चीज़े दिखाई देती है सिरफ उसी को मानता है बाकि जो चीज़े दिख प्रश्न होता है कि यदि आत्मा की सत्ता ना मानी जाए तो सरीर में चैतन की उत्पत्ति, जैसे कहता है भहिया सरीर है तो शरीर में चैतन यानी जान कहां से आती है तो इसके जबाम में एदर्शन कायता की दो रोचक उधान प्रस्टुत करता है। मिलने पर मुख में स्वाद लाल रंग का हो जाता, कहिता है कि जैसा पान नहीं बनता, तुम समने पान खायोगा ना, तो कहिता है कि जैसे पान लो, चूना लो, कथा लो, और उसको खाने से मुझ में लाल रंग बन जाता है, उसी परकार से कहिता है कि सरीर जो है, सरीर में जा पर कार का विश्वास नहीं है ठीक है जी अगला देखेगा पाप कुन्य का निसेद है पाप कुन्य को नहीं मानता है देखो चार वाक की अनुसार व्यक्ति सांसारिक सुखों से भरपूर उपियो का न कहता भई आदमी को संसार के सुखों का खूब मोज मस्ति लो संसार के सुखु को भोगना कहिता कि इन्सान के जीवन का एक मात्र लक्षे कि वो सुखु को भोगे ठीक है यानि ए दर्सन आदमी को भोगी बनाता है ठीक है एक प्रकार से यानि एक प्रकार से क्या कंजबसन की बात करता है यानि खूब भोग भोग वा आदमी विश्वास करता है य कैता है उनको कैर अर्थात जब तक चिओ, सुख पूंड जी ओ अर्थात उधार लेकर घी पी ओ और उसे रिण को लवटाने के बारे में चिंता मत्रों कहिता कि उधार का लेकर के खाना है और उसको लवटाने के बारे में एक पर्सेंट का सोचना नही Hm है इस दरसन जो है इस परकार की बात को कहता है ठीक अगला देखेगा पुनर जनम और श्वरग नरष्ट का निश्यद करता है कहता है कि यह दरसन कहता है कि पुनर जनम किसे ने देखा है अर्थाद दर्सन में पुनर जनम की अधारना को नहीं मानता है याद दर्सन में अगर आप देखोगे लेकिन यहाद पुनर जनम को नहीं मानता है पाप पुन्नि को नहीं मानता है स्वर्ग नरक को नहीं मानता क्या इसका स्वर्ग और नरक में किसी प्रका कोई विश्वास नहीं है क्या है यह सुर्ग और नर्ग को नहीं मानता है सरीर जब जल करके राख हो जाएगा तो सुर्ग नरग कैसे पता चलेगा आता है पाप पुन्न शुरग नरग आधी सब कोरी कल्पना है कैता है सब काल्पनिक चीजे हैं इसरफ लोगों ने या उजल करके खाक हो जाएगा तो कुछ पता वैसे भी चलने वाला नहीं है इसलिए पाप उकुन्य को स्वर्ग नरक को इन प्रकार की बातों को ये बिल्कुल भी नहीं मानता है अगला केवल परतक्ष को ही प्रमान मानता है जो ये दर्सन है जो चीजे दिखाई देती है उ ठीक है चार वाक को परतक्ष के अत्रित कोई भी प्रमान मानने नहीं है यानि शिरफ जो चीजे आखों से दिखाई देती है उस पर ही विश्वास करता है क्योंकि सम्मुख दिखाई देने वाला इंदियों के अनभूत किये जाने वाले पदार्थ को ही मानता है जिसका प् प्रकार का चाहिए और आदमी को खूब सुक भोगने चाहिए यानि उधार का पैसा ले करके भी दूद खाओ पियो मौज मस्ती उड़ाओ ठीक है यह दर्सन इसी बात की कायात कहता है ठीक है अगर हम लोग बाते हैं इस प्रकार हम देखते हैं कि चार वाग दर्सन उन समस्त की सत्ता को मानने से असपस्ट मना कर दिया है जिसता प्रतक्ष हम नहीं करते हैं चार वाग केवल बेवहारिक सत्ता में विस्वास करता है यानि जो चीजे दिखाए देती हैं उन्हीं चीज को मानता है ना तो यह आत्मा को मानता है ना तो परमात्मा को मानता है ना तो यह अगर हम लोग चार वाग दर्सन की बात रहें तो यहाँ पूरी तरह से यक्ति को कहरा कि इंसान को सिरफ सुक भोगने चाहिए, ऐस अरामती जिंदगी जिने चाहिए, मोज मस्ती से जिंदगी कटनी चाहिए, उधार लेकर के खाओ पियो और चुकाने के बारे में हम लोगों किया है, इसको गलत बताया है, इसलिए कहा जाता कि जो चार वाग दर्सन है, इससे पुराना कोई भी दर्सन नहीं है, अगर इस कोशन की बात में तो कोशन लगबभाग हमारा समाथ हो गया है, और एक कोशन आपको इक्जाम में आएगा ही आएगा, इस बातों याद रखि काफी important question है इस चोथे चप्टर से अब चलिएगा हम लोग अपना अगला चप्टर देख लेते हैं जो हमारा next चप्टर रहने वाला ठीक है चलिए अगला चप्टर पांच वाँ देखते हैं ठीक है अगला जो हमारा रहेगा अब चप्टर नमबर पांच रहेगा देखेगा नमबर फाइब क्या है जैन दर्शन परिचायों प्रमुक सिध्धान तो इसमें खास तो से जैसे एक जाम में पूछेगा जैन दर्शन के सिध्धान पूछे जा सकते हैं कि जैन दर्शन में कौन-कौन से सिध्धान है ठीक है तो देखेगा जैन दर्शन के हम लोग बात कर जैसे तत्व मिमान सा, ज्यान मिमान सा, नीती मिमान सा, ठीक है? इसमें खास तरसे हम लोग बात लेंगे, जैसे सम्यक दर्सन है, सम्यक ज्यान है, सम्यक चरित्र है, और जैन दर्सन में पांच महाबरत बताएगें, क्या बताएगें? जैन दर्सन में पांच महाबरत जैसे आप से जैन डर्सन वाले में जैन धरम के बारे में जैन डर्सन वाला टोपिक जरूर आ सकता है तो चलिएगा हम लोग इसको देख लेते हैं सबसे पहले देखेगा महाबीर का जिवन परचह य tut जैनि भगवाण महाबीर है इनको कहिसते इनका जो जण्म है 529 ृषा पूर्व बैसाली जो है उसके समीप हुआ था इनके बच्पन का नाम वर्धमान था क्या था इनके बच्पन का नाम वर्धमान था पिता का नाम सिधार्थ था छत्रिय कुल में कुल के परधान थे परसिद लचवी राजा कसते इनकी बहंत रिसला थी वर्धमान की माता रानी बड़े भाई नंदी वर्धन वर्धमान का परिवार संबंद मगत के परसिद राजवन था यनि इनका जो संबंद था ये कसते की राजवन थे एक परकार से राजा की क्या लड़के थे कौन थे महावीर ठीक है वर्धमान के परिवार के सदस पार्सोनाथ के संपरदाय के अनुआई थे नहीं जो पार्सोनाथ संपरदाय है उसके अनुआई कि इसके थे वर्धमान इनको वर्धमान महावीर भी बोला जाता है ठीक है क्योंकि इनके बच्पन का नाम क्या है, वर्दमान है, वर्दमान को भी उन सिद्धांतों से प्रव, य defense कह सकते कि अगर आप देखेंगे तो वर्दमान जो महाबीर है, ये पार सोनाज जो संपरदाए है, उससे काफी प्रभावित थे, क्योंकि इनका जो पुरा परिवार है, जो उनकी पूरी फैमिली है उससे काफी प्रभावित थी इनकी पत्नी का नाम यसोदा था इनकी एक पूत्री थी जिसका नाम प्रियदर्सनी था प्रियदर्सनी का बीवा कह सकते इन्होंने जल मिल नामक छत्रिय कुमार से हुआ और बाद में महाबीर का पर्थम सिश से बने और 12 वर्ष तक अपने बड़े भाई नंदी वर्धन की अनुमती लेकरके इनोंने घर छोड़ दिया और सत्य की खोज के लिए एस सन्यासी बन गए और 12 वर्स्तक 14 पर सकी कितने साल तक भगवान महावीर ने 12 वर्स्तक 14 पर सकी बाद में वर्दमान से महावीर को ग्यान प्राप्थ हुआ ठीक है बैसाक मास के दस्मी तिथी को परबस सिखरों के पास जंबीक गाउं के बाहर नदी के घाट पर एक विसाल साल के बिच के इन्होंने अपने धर्म, यानि जैन धर्म को परचार किया, सिस्सों ने वर्दमान को महाबीर का नाम दिया, महाबीर यानि विजाई, यानि योग, पूजक कह सकते हैं, और बाद में कह सकते हैं, इनके संपरदाय के नाम से पहले, इन्हें जैन धर्म, जैन धर्म को इन्होंन पर नगन रहने पर जोड़ दिया है भगवान महावीर जो कहते हैं यह सरीर पर कपड़ा नहीं पहिंते थे बलकि पूरा नगन रहते थे महावीर किसी एक अस्थान को केंद्र बनाकर के धरम को परचार नहीं करते थे भगवान महावीर जो है किसी एक अस्थान पर रुके नहीं बलकि धरम को परचार करने के लिए गूम गूमते गूमते रहते ठीक है और 72 साल की आयू में कितना 72 जब एर के थे 22 वर्स की आयू में पांसो सत्ताइस इसापूर पटना के समीप बिहार में कह सकते हैं कि महावीर ने अपने सरीर को छोड़ा ठीक है अब जाज चरेंगे हम लोग जैन धरम का विकास और साखाय क्या है ठीक है जैन धरम का विकास कैसे हुआ जैन मतलम्भी मानते हैं कि उनका धरम अनादी और सनात है किन्तु काल के समीप है अताया विकास क्रम दो चक्रों में हुआ है अगर हम लोग बाते जैन धरम का जो विकास है उसको अगर हम बाते जैन धरम के जो संत हैं उन संतों नहीं कह सकती कि जैन धरम का क्या विकास किया है अपने सिध्धान्त के परचार के लिए महावीर ने पावापूरी में जैन संग की अस्थापना की है यानी जैन धरम का विकास करने के लिए भगवान महाबीर ने या वर्दमान महाबीर बोला जाता है ठीक है वर्दमान महाबीर ने पावापूरी में कह सकते हो कि जैन संग की अस्थापना की थी कहा पर भया पावापूरी एक स्थान है वहाँ पर जैन धरम में जैन संक्या स्थापना की गई है ठीक है सो है महाबीर ने सरवोच अधिक से महाबीर के समय जैन धरम में 11 तिर्थंकर हुए नि परचारत जैन धरम में कितने तिर्थंकर है 11 तिर्थंकर कहला है तिर्थंकर क्या है जो जैन धरम का परचार प तब केवल एक गणधर बचे थे यही आरे सुधर्म महावीर की मृतिक बाद 22 वर्तों तक जैन संग के प्रमुक्र है बाद में जंबू स्वामी जैन संग के नायक जो लगभग 44 वर्सों तक इस पदपर है उन्होंने कह सकते मतुरा और सूर्चेन में जैन धरम का प्रचार कि लगभग 1500 वर्सों तक जैन संग कोई विशेश विवरन प्राप्त नहीं होता है मगद के अंतिम नरेश नंद नरेश के समय जैन संग दो प्रमुक्त है जैन धरम का प्रचार प्रसार कह सकती है अगर आप देखें मौरिकाल गुप्तिकाल में अगर आप देखेंगे तो जै भगवान महाबीर कह सकते कि जैन धरम को प्रचार प्रसार करने में सबसे बड़ा योगदान क्या भगवान महाबीर यानि स्वामीत जैन धरम के तेईसमें तिर्थंक है किसको माना जता है वर्दमान महाबीर को माना जता है ठीक है एक प्रकार से इन्होंने जैन धरम की साब्दी के अंतिम भाग में बारा वरस की भायानक अकाल पड़ा उस समय जैन धर्मा लंबियों ने एक बहुत बड़ा समू आर भद्र बाहू के नित्रत में मैसूर चला गया और अनेग जैन विजयु के सिस्चों ने इस्थुल भद्र में नित्रत किया मगद में ही रह गया मगद में इस जैन समूदाय ने प्राचीन जैन ग्रंत को ग्यान को पुनाप्राप्त करने के लिए पाटली पुत्र में एक सभा मंतिर की पाटली पुत्र की यहां सभा पर्थम जैन परिसत कहलाती है यानि जैन धर्म की पहली जो सभाव हुथी कहां पर हुई दिवे वह य पार्टली पुट्र यानि जो आज के टाइम में पटना है बिहार वहाँ पर हुई थी ठीक है और बारा वर्सका काल पड़ा था तब जा करके यहाँ पर हुई थी ठीक है और इसी सभा में कह सकती जैन धरम में दो भाग बने एक तो दिगंबर दूसरा स्वेतंबर ठीक है उन जैनियों को कहा जाता है जो नग न रह करके अपनी साधना करते हैं भाईया जो बिल्कुल कपड़ा नहीं पहनता है बिल्कुल सरीर पर एक भी वस्त नहीं पहनते हैं बिल्कुल लंगे रहते हैं उनको क्या गया उनको ही दिगंबर संत कहा गया दिगंबर जैन किसको ब बलता है कि जो बिल्कुल भी कपड़ा नहीं पहंनते हैं दिसा ही यदिसाएं ही उनके वस्त्र हैं इसके विप्रीड स्वेतर वस्त को धारन करने वाले स्वेतंबर कहला हैं स्वेतंबर किसको बोला जाती जो सफेद सफेद कपड़ा नहीं पहनते हैं जैन धरम में उनको हम लोग स्वेतंबर कहते हैं दिगंबर यानि जिनों ने पूरी तरे से अपने वर्स्त को त्याग दिया है उनको हम दिगंबर संत कहते हैं जैन धरम में और स्वेतंबर उनको कहते हैं कि जो सफेद सबेद वाइट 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 का जो कपड़ा पहिंते हैं उनको स्वेतंबर बोला गया है ठीगा अगर हम लोग बात लें दूतिये जैन परिशत कहा हुए यहीं समय के साथ इन दोनों संपरदाओं ने अपने मदभेद को अधिक ब परिशत हुई इस सभा में दिवरासी थे पर्थम जैन परिशत में जिन अंगो की रचना हुई इसमें एक लुप्त हो गया है सेसी ग्यारा ही बचे हैं दूसरी परिशत का उद्देश था प्राचीन लुप्त जैन ग्रंतों का संग्रा करना इस सिध्धान के पनाप्स रू अगर जैन धर में देखोगे तो जैन धर में भयक तो स्वेतंबर हैं और दूसरा दिगंबर हैं पहली बात क्या कि स्वेतंबर उसको बोलते हैं कि जो लोग सफेद कपड़ा पहिंता है और दिगंबर उनको बोलते हैं कि जो बिलकुल कपड़ा नहीं पहिंते हैं ये पहला difference आंतर है जी, भद्र बहू ने महावीर के सिधान का कठोरसा से अनुसरन किया है, जबकि स्वेतंबर ने निव उस्तुल को डाली है, दिगंबर साखा रूढ़ी वादी है, दिगंबर एक प्रकार से रूढ़ी वादी लोग हैं, जबकि स्वेतंबर है, वो परिवर्तन में व बहते हैं जबकि स्ववेतंबर उसनत्य प्रमाझ मानते हैं दिगंबर यह जो यानि दिगंबर साखा में इस्तियां मोक्ष की अधिकारी नहीं है दिगंबर में देखो महिलाएं दिगंबर संत नहीं हो सकती हैं ठीक है महिलाएं दिगंबर नहीं हो सकती हैं क्योंकि दिगंबर साखा माना जाता कि महिलाएं जो है वह मोक्ष की अधिकारी नहीं है लेकिन स उसे माना जाता कि महिलां दिगंबर संत बनेंगी उनको मौक्ष नहीं मिलेगा दिगंबर संत शींकल सरूल बह यह जो बिलकुल कपड़ा नहीं पइनता है वो दिगंबर संत कहले हैं और जो लोग वायट कर रचा को पाइनते सफेट सफेट कपड़ा पहिंता है ओ सवेतंबर कहिलाते हैं ठीक है जी अगला देखेगा जैन धरम के सिध्धान क्या है यह जैन धरम के प्रमुख सिध्धान क्या है देखेगा बेदों को प्रमाण ना मानने वाले नास्तिक जैन धरम का प्रमुख प्रियोजन यहां कि जीव संसारिक दुखों से मुक्त हो करके अध्यात्म दुख सुक्का भोक है जो जैन धरम है वह दों को नहीं मानता है क्योंकि जो जैन Idhak में हिए कई संसार को सूर करकर हमें अध्यात्मित हो जाना चाहिए जैन अि धर्सन के दार्शनिक घ्रंथ दूखन चैहे कि यदों करना चाहिए दुनिया में जो दुख है उनको छोड़ करके उसको अध्यात्म की तरफ चले जाना चाहिए जैन धरम को पहला सिध्धान्त है तत्त मिमांसा सिध्धान्त क्या भी तत्त मिमांसा जैन दर्सन के तत्त मिमांसा सिध्धान्त अनेकांत वाद और दिब्बे विचार को इस प्रकार बता जा सकता है एकांत वाद जैन दर्सन का प्रमुक्त तत्त है जैन सोयम को अनेकांत वा का सार्थक मांते हैं। ग्रहन करता है, ठीक है, ये कौन मानता है, ये मानता खाव सते हैं, दिखो, जैन दर्शन का भया, एकांत वाद को मानता है, किसको मानता है, एकांत वाद, और दिभी विचार को मानता है, कौन मानता है, ये मानता है, जैसे अगर जैन दर्शन की बाते हैं, जैसे गुन क्या है जो धरम पदार्थ को नित्य मानते हैं वह गुण कहलाते हैं जैसे अगनी के लिये दाः परकास नित्य धरम वह गुण है क्या है प्राय क्या है जो धरम पदार्थ को नित्य नहीं मानते हैं जैसे अगनी का रूप जैसे पीला नीला इस परकार रहे हम बातना जैन धरम का जब ऑना सथ्य अपर करता है यहां अगर आप पदार्थ को मानता है ठीक है और इसको मानता है ठीक है देखो किसको मानता जी पदार्त जो चीज जो फिक वीट को मानता ठीक एगर आप देखेंगЕ jyane दर्शन की इसि में क्या है मानेता है अगला हगर हम लोग jyane सिध्धान की बात जयन सिध्धान ज़ो इभ ग्यान मिमानसा की बात करते हैं on घ्यान को मांता है जैन को मांता है जो सटեze , जैत है जियन को बना जाए किसको कि क मानता है जीजों के परति इद्यक्ति को हिंसा नहीं दिखाने चाहिए क्या नहीं बिश्वास करता है यहीं ग्यानिवासा है इसमें इमपोर्टन जूश्ञे 첫 से इन धाल में शुरूप libratele स्विस्तिग का घरा नहीं है, इसमें इंहीं इताधा कि उप्यों के इस ऋड़ेखे का एक जिरज मेंद काम नहीं जैसे जैन सिद्धान्त है वहाँ बंधन और मोक्ष की बात करता है किसकी बात करता है भारती दर्शन का बंधन अर्थात संसार में बार बार जनम लेना दुख जेलना जैन मुनिके नुसार जीयों को अनंत पूर्टाएं नहीं था है फिर भी जीव बंधन में पढ़ता है और उसकी पूर्टाएं अभी बूत रहती है जीव बंधन में क्यों पढ़ता है उसके पांच कार्ण बता है क्या देखो जैन दर्शन कहता है इंसान जब बार बार जनम लेगा जिसे जनम लेगा तुसको दुनिया भर के दुख भोगने पड़ते है और फिर उमर जाता है फिर कांड साय और योग यह पांच ऐसी चीजें है जिस कांड से व्यक्ति जो है बार बार जनम लेता है और बार बार इस धरती पर आता है वह दुख को भोगता है नीती मिमांसा सिध्धान क्या है नीती मिमांसा सिध्धान क्या है तो नीती मिमांसा में अगर आप देखोगे न जैन धर्सन जो जैन धर्म है इस्वरवाद का खंडन करता है। बहुत त topics के गया जैन धर्सन भगवान में किसी प्रकार का विश्वास नहीं है। पहली बात एक नहीं है। दूसरा बंधन मुक्ति की बात करते हैं। यानि इंसान को किसी प्रकार के बंधन में नहीं बंधना चाहिए, यह बंधन मुक्ति की बात करता है, जैन दर्सन बंधन से मुक्ति के बात पांच अवस्थाएं बताई है, ठीक है, व्यक्ति को किसी प्रकार का बंधन में नहीं बंधना चाहिए, बंधन किसी प्रकार का इं माया के काण ये सारी क्या है प्रविर्थिया है अज्ञानते के काण होती है ठीक है सम्यक दर्सन क्या है जैन दर्सन कहता है कि व्यक्ति को भईया सही मारक पर चलना चाहिए और सही मारक पर चलना चाहिए और सही मारक पर चलके ही अपना कारे को करना चाहिए यनि क्या है उसक कहता है कि यानि व्यक्ति को इसके जिए माला करणे पão मोक्ष ज़ाओ Washington होना चाहिए चाहिए लोगों को हिनसा नहीं पहुंचा नहीं चाहिए तुसके है किसी भी जिव kierna ऑन से नहीं करना ही यह कई ुए हिंसा करना छोड़ दो क्या है कहता है कि अलया है दो हिंसा करना ही क्या है, क्या है हिंसा नहीं करनी चाहिए, जो व्यक्ति हिंसा नहीं करता वही अहिंसा है, जैनियों के जैन धरम के अनुसार, जीव को किसी प्रकार का दुख या चोट नहीं पहुचानी चाहिए, और जो व्यक्ति किसी जीव को चोट या दुख नहीं पहु ब्यक्ति को मन से, वचन से, कर्म से क्या करना चाहिए, सत्य का पालन करना चाहिए, किसके अब यह सच्चाई का सत्य को मानना चाहिए, अगला जैन दर्शन कहता है, चोरी नहीं करनी चाहिए, अपने वचन और कर्म से, किसी वस्तू की चोरी ना करें, जो चीजें आपके पास रहेंगी तो दुख का कारण बनेगा जी दुख का कारण बनेगा जरूरत से ज़्यादा हम लोगों को किसी प्रकार की वस्तू नहीं रखनी चाहिए और जरूरत से ज़दा अगर आपके पास कोई वस्तू है, तो क्या भईया बनेगा, दुख का कारण बनेगा, ब्रह्मचर का पालन करने चाहिए, क्या कहता है, जैन दर्शन का सिध्धान के भईया, ब्रह्मचर का पालन करना चाहिए, और इसको किसने जोड़ा था, महावीर ने जोड़ा था ब्रह्मचर मन से वचन से और कर्म से सभी प्रकार से वासनाओं का त्याग कर देना चाहिए क्या कहता जी वासना को त्यागने की बात कहता है नैतिकता का पालन करते हुए ब्रह्मचर का पालन करना चाहिए ठीक है और एक कौन कहता है एक धरम कहता है अपनी रोजी रोटी इस बात की बात कहता है कि व्यक्ति को व्या जो रोजी रोटी है जो रोजगार है वो सच्चाई के साथ करना चाहिए गलत काम करके रोजी रोटी नहीं कमानी चाहिए ठीक है यानि मोक्ष पाच चरित की बात करता है व्यक्ति में किसी प्रकार का क्रोध नहीं होना चाहिए व्यक्ति में किसी प्रकार का लोभ लाला चोर्माया जो है इन सारी चीजों को त्याग देना चाहिए व्यक्ति में अगर ये चीजे हैं तो व्यक्ति में अज्ञानता या जैन दर्शन के कौन कौन से प्रमुक सिध्धान्त है तो जितना मैंने बता रखा इसी को आप लोगों को क्या करना है heading बना बना करके क्या करते ना है लिख देना इसमें बहुत सारी बाते हैं जयसे संथारा भोलते ही इसमें एक सांथारा ले लिए जैसे होते हैं दीगेंबर को नोय झातली पालते हैं और सवेतमबर के इस तो एक तो दिगंबर होगे संत कहला है और दूसरे सोयतंबर कहला है ठीक है दिगंबर में कह सकते हैं महिलाएं नहीं होती है सोयतंबर जो साखा होती है इसमें महिलाएं जा सकती है ठीक है ये लोगों को मैंने बता था और पांचवा चेप्टर इसी के साथ हमारा समाप्त हो गया अब अगला हमारा चछठा और साथवा चप्र भी अनि चछठा, साथवा, आठवा, नुवा, दस्वा भी पढ़ेंगे लेकिन आप जयन धरम के बाद धरम कहाँगा, बाध धरम को लिख करके दो चप्रे इसमें आपकी बुप में दीये गए, जयन धरम पाद चछलिए अगल दर्शन है बहुत फिलोस्पी है उसको बारे में देखेंगे और उसके प्रमुक्षिद्धान्द को देखेंगे देखो बहुत दर्शन में बहुत धरम में अगर आप लोग देखेंगे तो चार बहुत संगीत्कियां करवाईगे हैं ठीक है काफी इंपोर्टेंट है ठीक है बहुत संगीत कियां, ठीक है, 6.3, काफी important रहेगा, आपका chapter number 6 में से, और chapter number 6 में ही अगर आप देखेंगे, तो हीनयान और महायान साखा क्या है, क्योंकि जो बहुत धरम था, वहाँ दो संप्रदाय में, यानि दो साखाओं में बटा है, हीनयान और महायान, और सबसे important आपक 6.5 में बहुत दर्सन के प्रमुक सिध्धान, यानि जो बहुत दर्सन है, उसके कौन-कौन से सिध्धान है, जैसे उसमें चार आरसत्य बताये गए हैं, छनिक वाद है, अनातमा वाद है, और अनिसोर वाद है, ये काफी important है, बहुत दर्सन के प्रमुक सिध्धान, हीनयान और महायान इसमें वजरायन साखा क्या है, साथ में जो हम लोग पढ़ने जाएंगे, बहुत संगीत की यां, जिसे पर्थम बहुत संगीत की, दूतिये बहुत संगीत की, तिरतिये बहुत संगीत की, और जो चतुर्थ बहुत संगीत की है, क्योंकि ये काफी important है, जो कि आपक एक्जाम में पूछे जा सकते हैं चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं क्योंकि हमारे लिए important है देखेगा बहुत संगीत किया देखेगा विकास के सिध्धान्त किसी भी वस्तू के करें भया कि कोई भी चीज जब कोई भी चीज आती है तब ही उसका विकास होता है उसी प्रकार से कैसे कि जब बहुत धरम आया तब ही बहुत धरम का विकास हो पाया बुद्ध के निर्वान के पस्चात त्रिपिकट संग्रा तयार किया गया देखो जो महात्मा बुद्ध हैं महात्मा बुद्ध के बाद ही त्रिपिटक का संग्रा तयार किया गया है जिसे त्रिपिटक मतब समझते हैं जो बहुत गरंथ हैं उनको ही क्या बोला जाता है त्र ग्रंथ हैं जिसे बिनाई पिटक है, सुत्पिटक है और अभिदम पिटक है ठीक है अरे जो ए त्रिपिटक है यह जो बौध धरम से जुड़े जो ग्रंथ है इनका जो लिखा गया है समय समय पर बौध धरम की संगीत कियां करवाई गई है और इनका अयोजन आती आवसक था यह बौध के समय में ही बौध धरम का परियाव्द विकास हो चुका था अगर हम लोग बात रहे हैं जो बौध धरम है बौध धरम का जो विकास है वह महत्मा बौध के समय ही हो चुका था क्या मैं बोला कि जो बौध धरम है बौध धरम का जो विकास है वह महत्मा जो बौ बुद्ध है उनके समय ही हो चुका है तथा बॉध धरम के कर्मिक विकास में इन महा सभाओं का सारवधिक योगदान है इस भाइ मेरे जो बॉध धरम है उसमें जो बॉध संगीत्गियां होई है इनका काफी इंपोर्टन्ट योगदान रहा है जिन्नोंने बॉध गरंच को स संगीत की का नाम दिया उन महा सभाओं में मूलता बुद्ध के वचनों को उनके सिसोधारा दोहराया गया अथ्वा गाया गया है जो बहुत संगीत की होती थी उसमें महत्मा बुद्ध के जो विचार हैं महत्मा बुद्ध की जो बाते हैं उनको ही जो महत्मा बुद्ध के सि इसमें महत्मा बुद्ध की जो जीवन था उनकी जो बाते थी उनके जो वचन थे उनके सिसिस में गाते थी इसलिए इसका नाम संगीत की पड़ा ठीक है इस संगीत की का एक मात्रलक्षा बुद्ध के जो मूल वचन है उनकी महत्मा बुद्ध की जो बाते हैं उनके वचनों क उनकी बातों की रक्षा करना साथी साथ संगीत की में बौध धरम के संबन में सभी प्रकार के विबादों को दूर करना बौध धरम जो विबाद हैं उन विबादों को दूर करना क्या है बौध संगीतियों का भया क्या है प्रमुक लक्ष था और पहली पर्थम बौध संगी किया है उसके तीन महिने बाद सब्त पड़ी गुहा यानि राजग्री में कह सकते बिहार में पर्थम बौद संगीत की हुई है पहली जो बौद संगीत की है वह राजग्री में बिहार में हुई थी राजग्री कहां परहविया बिहार में है और राजग्री बिहार में ही कह सक कि बध धरम की पहली बध संगीत की करवाई गई है ठीक है इसका आयोजन 483 इसापूर्व हुआ था कब हुआ था पर्थम जो बध संगीत की है कब हुई थी 483 यानि 483 एड़ी यानि इसापूर्व ठीक है मगत समराथ आजास सत्रू ने इसको करवाया है यदि कह सकते कि जो पर्थम बहुत संगीत की इसको किस ने करवाई था? आजात सत्रू ने करवाई था। जो पर्थम बौध संगीत की है उसमें बौध धरम का जो गरंथ है बिने पिटक और जो सुति पिटक है इसको संकलित किया गया है जो पर्थम बौध संगीत की हुई है कब हुई अब यहां 483 इसापूर में कहां पर हुई थी राजगरी बिहार में हुई है क्या हुई है पर् पर्थम बहुत संगीत की हुई तो बिनाय पीटक है बिनाय पीटक में बहुत जदा कठोर नियम कानून थे ठीक है इसलिए उसके खिलाफ काफी लोगों ने बिरोध किया बोला हम इसको मानेंगे नहीं इसलिए सिलिए इस बिरोध को दूर करने के लिए कह सकते हो कि दूसरी जो बहुत संगीत की है उसको करवाया गया क्योंकि पर्थम बहुत जदा कठोर नियम लिख दिये गए थे बहुत दर्शन की ठीक है इसलिए कह सकते हो कि इन्हें यानि बिरोध को सांथ करने के लिए राजा काला सोक ने के सासन काल में बुद्ध ने कह सकते कि यानि भगवान बुद्ध के 110 वर्ष के पश्चात 383 इसापूर्व में तब दुतिये बहुत संगीत की कभी विया 383 इसापूर्व ठीक है बैसाली में दुतिये बहुत संगीत की की गई कहां पर दूसरी जो बहुत संगीत की हो कहां पर करवाई गई है बैसाली में करवाई गई है ठीक है कहां पर हुए है बैसाली नाम की एक जगा वहां पर इसके अध्यक्ष अजीत वा रेवत थे इस संग प्राचीन बिनयोंक में कट्टर पक्षपाती भिक्षों के वज्रियों की एक ना चली ऐसी इस्थिति में वैसाली से दूर हट करके कोसांबी में दस हजार भिक्षों ने महा संग में अपनी संगीत की पिर्थक की उसी समय बहुत धरम में दो भेदभाव गए ठीक है दो उन्हों को लेकर के जो विरोध हुआ उस विरोध को दूर करने के लिए दूसरी जो बहुत संगीत की है वह तीन सो तिरासी इसापूर में ठीक है बैसाली में करवाई गई है दूतिय बहुत संगीत की कहा परिवया बैसाली में करवाई गई है ठीक है इसको करवाएगा ति कि दोसो अठारा वर्स के बाद आसोक यानि समराट आसोक के सासन कालम के पाटली पुत्र में यानि कह सकते हैं पाटली पुत्र में तीसरी बहुत संगीत की करवाई गई है पाटली पुत्र यानि पटना में आज जो पटना विहार की राज़ानी है वहीं पटना में कह सकते हो ठीका पाटली पुत्र वहीं पटना में कह सकते हो कि तीसरी बौध संगीत्की करवाई गया है इस संगीत्की में एक हजार से ज़्यादा बौध बिख्चु न भाग लिया था जो तीसरी बौध संगीत्की है इसमें एक हजार से ज़्यादा जो बौध बौध बिख्चु थे बहुत धरम के लोकप्रिय बनने में बिभिन बिभिन सुभाव के लोगों इससे जुड़े जिन्होंने बुद्ध के मूल नियम का अधित कम लगते थे ये मूल सिध्धान्त में परिवातन के पक्षपाती थे इन मतवादियों ने परसपर जगडे को दूर करने के लिए समरा समराट असोक ने तीसरी बहुत संगीत की करवाई थी बहुत दर्शन की इतिहास में यह संगीत की सबसे महत्पूर मानी जाती है वह यह बहुत दर्शन में अगर आप देखोगे जो तीसरी बहुत संगीत की है यह सबसे ज़्यादा महत्पूर मानी जाती है सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट के अमानिजत विया, जो तीसरी बहुत संगीत की करवाई गई है, ठीक है, अगर हम लोग बात रहें, और किसने करवाई है, समराथ असोक ने करवाई है, ठीक है, मौरे सासन में, मौरे बंस में जो सासक हैं, असोक, असोक ने करवाई थी, आप देखेगा, च सौथी संगीत की कृष्णमंसिय महाराजा सक ने कनिश के समय, पर्थम सताद्वी के पर्थम में कस्मीर में संपन हुए, बहुत धरम के विप्रीत मतों में, महाराजा कनिक्ष ने भ्रम में डाल दिया, अपने गुरु पार्षों की सम्मती से भुक्षियों के एक महीस सभा कुल्डनिवार कस्मीर में गुलाई, जिसमें 500 भिक्षों ने समलित हुए, इसकी अधर्षा वसूमित्र उपाद्धक्ष महा कभी अघोस थे, सारे भिक्षों ने पराया एक ही संपरदाय के थे, वह संपरदाय था, कह सकते एक परकार से, सहस्तितवादी, यानि चौथी ज सा सकता राजा कौन था बया, कनिक्स, कनिक्स जब सा सकता तब कह सकते थी, चौथी बौध संगीत्की करवाई गई है, चौथी बौध संपर हुए थी, कस्मीर में करवाई गई है, ठीक है, और इस बौध संगीत्की में 500 से जादा, कितने बया, 500 से जादा बौध भिक्षो पर बिरोध का परिहार करते हुए अपने मत निश्चित किये त्रिपिटक पर महा भी भासा नामक ब्याक्षा इसी संगीत की में देना है त्रिपिटक पर एक नई ब्याक्षा की गई है और ये ब्याक्षा की गई थी जब चौथी बहुत संगीत की करवाई गई है ये चार ब अब देखो बुक में आपकी टेबल बना रखा बौद संगीत्कियां जैसे संगीत की पहली अस्थान क्या है? यह राजगरी तहाँ पर हुए राजगरी में हुई थी राजा कौन था उस समय आजाज सत्रू था अध्यक्ष कौन है महा कस्यफ है और इसमें क्या क्या, उपलब्धी क्या है सुत पिटक बिना पिटक लिखे गए है दूतिये बहुत संगीत की क्या है यह बैसाली में कर्वा अधिक पुत्र? कि में दो दलों में विभाक्त यानि इस समय बहुत धरम जो दो दलों में बट गया था ठीक है और जो तीसरी बहुत संगीत की किसने करवाई है इस तीसरी बहुत संगीत की ठीक है पाटली पूत्र में हुई है ठीक है और इसको किसने करवाया था मौर समराथ असोक ने करवाय कि तिरत थेरने की है और इस समय क्या गया था अविदम पिटक की रषण कीन गई। जो तीसरी बहुत संगीजिक की तुर стен के गई है यह अविदम पिटक की और चौति जो ऐसे के की है कर जो दो संगील की है कब हुई ओऊ है में और दौफक कोन है कनिक्स है सक सासक कनिक्स है इसकी अध्यक्ता किसने की है वासु मित्र ने और अधोस ने और इस समय महायान हीनयान साखा जो थी उसमें अविधम पिटक का ज्यान दिया गया है यह चार बहुत संगीत किया है यह बहुत इंपोर्टेंट है और आपको पता भी होना चाहिए अगला देखेगा हीन्याव और महायान क्या देखेगा महायान साखा के जर्मदाता नागारजुन ने ही हीन्याव महायान का नाम क्या है। देखों, हीनियान साखा में, हीनियान साखा को सुरू करने वाले व्यक्ति का नाम है नागारजुन, और नागारजुन ने ही हीनियान और महायान नाम दिया है, यह हीनियान महायान पता क्या है, जो बहुत धरम है, जब बहुत धरम दो संपरदायों में, यानि दो गुटों मे बटा तो एक हीनियान बना दूसरा महायान बना हीनियान अर्थाच छोटी गाड़ी महायान अर्थाच बड़ी गाड़ी हीनियान मतलब क्या भया चोटी गाड़ी और महायान मतलब बड़ी गाड़ी बहुत धरम में बुद्धत प्राप्ति के दो मार्ग हैं भया बहुत धरम सद बुद्धी अर्थात सबका उधार करो देने के लिए बुद्धत प्राप्थ करो ये महायान साखा है देखो हीन यान साखा कहती है भया सिरफ अपने लिए तब करो तब पस्या करो लेकिन महायान साखा कहती है कि भया सब की भलाई के लिए आपको क्या करनी है तब करना है सब की भलाई के लिए आपको क्या करना है तब अस्या करनी है ये कौन कहता है ये महायान साखा कहती है घीनियान से संबंध बहुत रूडिवादी स्वार्थी वादी हैं घीनियान साखा के जो बहुत धर्म के लोग हैं वो रूडिवादी हैं पुरानी बातों को मानने वाले ह पुरानी परमपराओं को मानने वाली हैं और स्वार्थी लोग हैं इनका आदर्फ खुद है दक्षिण पूर्वेशिया देशों में इसका परचार हुआ है ही नियान जो साखा है जो दक्षिण पूर्वेशिया के देश हैं दक्षिण पूर्वेशिया के देश हैं वहाँ प किसी दुरूप से अनिस्वरवादी हैं, हीनियान जो भगवान को नहीं मानते हैं, इनका किसी भी प्रकार से किसी भी इस्वर में क्या है, कोई विश्वास नहीं है, ये इस्वर को परमात्मा को कह सकतो कि ये क्या करते हैं ये नहीं मानते हैं, ये किसी प्रकार से इस्वर को भगवान को, करमात्मा को नहीं मानते हैं, इनका इसमें किसी प्रकार का विश्वास नहीं है, बुद्ध के आदेश, अपो दीपे भाव को ही परमुक मानते हैं, यनि जो हीन यान साखा के लोग हैं, ये महात्मा बुद्ध के आदेश को ही सबसे अच्छा मानते हैं, जबकि म महायान साखा के जो लोग हैं, महायान साखा जो है वह उदारवादी है और लोगों को मदद करती है और परिवर्तन के पक्षधर हैं, महायान साखा के जो लोग हैं वह परिवर्तन चाहते हैं, वह चेंज चाहते हैं, उत्तर और उत्तर पूर्वी ACI देशों में महायान साखा क खुब परचार परशार हुआ है और महायान साखा जो है संस्कृत भासा से ब्रिद्धी है यानि महायान साखा में संस्कृत भासा में जादा जादा चीजे लिखी गई है ये बुद्ध के इस्वर सरूप उपासना करते हैं ये महातमा बुद्ध की ही इस्वर के रूप में मा कौन मानता है, महायान साखा के लोग मानते हैं, यह प्रेम और भक्ती पर बल देते हैं, क्या है, कि जो महायान साखा है, वह प्रेम पर, भक्ती पर सबसे ज़्यादा बल देती है, कि भईया प्रेम करो, भक्ती करो, आवतारवादी यों बुध के जीवन दर्सन को प्रमान मान कौन मानता है या महायान साखा के लोग ठीक है महायान साखा मानी जाती है अगला देखेगा हमारा next क्या आगया है बौध दर्शन के प्रमुक सिध्धान्त क्या है कि जो बौध दर्शन है उसमें कौन-कौन से प्रमुक सिध्धान्त है ये काफी important question है जो कि आपकी exam में प्रमुक सिध्धान्त देखेगा बौध दर्शन के मूल सिध्धान्तों का चैन त्रिपिटक साहित से किया गया है यनि बौध दर्शन जो है ठीक है उसके भाई क्या कौन-कौन से प्रमुक सिध्धान्त है जो सारे प्रमुक सिध्धान्त है वो त्रिपिटक में ही दिया त्रिपीटक क्या है बहुत धर्म का गरंध है चिसमें सुद्पिटक बिनाए पिटक में ही दिया गया है जिसका संकलन बुद्ध के शिष्चों ने क्या त्रिपिटक इसने लिखा है महातमा बुद्ध जो थे उनके सिस्यों ने ही क्या लिखा वाया त्रिपिटक को लिखा है बुद्ध केवल अनुभव सिद्ध तथ्यों को ही मुख्य मानते थे यानि महातमा बुद्ध जिन चीजों को अनुभव करते थे जिन चीजों को देखत पर्मुक्षिधानतों को इस परकार हम समझ सकते हैं यनि जो बहुत दर्षन के प्रमुक्षिधानतों को बताईए तो बहुत दर्षन का पहला सिध्धान क्या है बौत दर्शन में चार आर सत्थ बताएगे हैं अपने अनुभाव से बुद्ध ने चार आर सत्थ की प्राप्ति है तो महत्मा बुद्ध कहते हैं कि संसार में संसार में कहते हैं चार ही चीज़े हैं जो सत्थ हैं इसलिए हो क्या कहते हैं चार आर सत्थ किस दुखों का कारण भी है भाई अगर संसार में दुख है तो दुख का क्या होता है भाई कोई न कोई तो कारण होता है ना दुखों का नास संभव है महतमा बुद्ध करते हैं भाईया इस संसार में जो भी दुख है उस दुख का नास भी क्या है संभव है और दुखों का अंत अंत का मार्ग है दुखों को खतम करने के क्या है रास्ते भी है यानि उसका मार्ग भी है एक चार आरे सत्य है जिसमें पर्थम सत्य दुख को सत्य बताया है दूसरा आरे सत्य है दुख का समुदाय भी या दुख का कोई ने कोई कारण है तीसरा आरे सत्य है दुख का एक प् दुख को हम लोग दुख का मार्ग भी छोड़ सकते हैं और दुख को समाप्ध भी किया जा सकता है ये चार आरसत किसी ने बताए हैं महात्मा बुध ने इन चार आरसत्तों के अंतरगत कह सकते अस्टांगी मार्ग अत्री रत्न विसा को बताया है इसके बारे में हम विस्तार से वही आगले चेप्र में खास हो से हम बहुत दर्शन के चारह सत को डीपलेंप पढ़ेंगे बहुत दर्शन का अगला जो सत्य यानि सिध्धानताव च्छनिक वाद है क्या है च्छनिक वाद बहुत दर्शन का अगला सिध्धानताव च्छनिक वाद देखेगा देखेगा खास रज़ा बात ने परतेक वस्तू के कारण ही अनसर होती है, कारण नस्ट हो जाएं, तो कारण करें कि कोई भी चीज जो है, वह किसी न किसी कारण से होती है, अगर कारण ही नस्ट हो जाएगा, तो वस्तू भी नस्ट हो जाएगी, इससे सिध्ध होता है कि परतेक वस्तू नस्वर है यह जो वस्तू है वह किसे न किसी चीज से बनी अगर चीज खतम हजेगी तो वस्तू खतम हजेगी बुद्ध ने प्रतियुत समधाय का सिध्धान्त अनितवाद का प्रतिफल है बौधों का मानना है जो परिवर्तन सीलना हो महाच्छनिक वाद का तव यहां कि संसार में ऐसी कोई वस्तू नहीं है जो परिवर्तन सीलना हो हर चीज क्या है समय के साथ बदलती रहती है अनीत वाद को ब्याखित करते हुए बुद्ध ने कहा जो बृद्ध हो सकता है वह बृद्ध होकर के ही रहेगा जो रोगी होना है वह रोगी होकर के रहेगा, जो मृत्तु के अधीन है, वह अवस्य ही मृत्तु को प्रात करेगा, भया जिसको बुढ़ा होना बुढ़ा होगा, जिसको रोगी होना रोगी होगा, जो जिसको मृत्तु के अधीन होना उसकी मृत्तु तो होगी होगी, जो नासवान है, उसका न प्रतेक वस्तु असत और दूसरा एकांतित मत है, इन दोनों मतों का छोड़ करके, बुद्ध का मार्ग उपदेश दिया है, मध्ध मार्ग का सिध्धानतिया है कि जीवन परिवर्तन सील है, महत्मा बुद्ध के कहता भया, कि हम लोगों का जो जीवन होता है, परिवर्तन सील है, समय के साथ बदलता रहिता है, क्या है, जीवन क्या भया, परिवर्तन सील है, छ माप्त हो जाए इसका कोई ठोड ठीका नहीं भाई आदमी की कब मृत्यू हो जाए कब बिमार हो जाए कब दुख हो जाए इसका क्या है जीवन हमेशा क्या है बदलता रहता है यही क्या है च्छनिक वाद है च्छनिक वाद है दुनिया और अगला क्या है अनात्मा वाद क्या है हम जान चुके हैं कि बौध के अनुसार सारे पदार्च छणिस दुनीया में जितनी चीज़े हैं सब छणिक हैं ठीक है आत्मा को भी अन्िवस्थों की तरह परिवर्तन सील बता गया बहुत दर्सन कैसे कि आत्मा भी भईया क्या है परिवर्तन सील है, बदल सकती है, सामान धारनायाय की आत्मा की सत्ता जन्म से पहले तथा मिर्त्यू के बाद भी रहती है, देखो जैसे माना जाता है बहिए आत्मा जन्म से पहले भी थी और मिर्त्यू के बाद भी रहेगी, एक सरीर के नस्ठ होने से दूसरे सरीर में इसका प्रवोस होता जैसे आत्मा को मानता है आदमी तो मर जाता सरीर खतम हो जाता है लेकिन जो आत्मा होती एक सरीर को छोड़ करके दूसरे सरीर में चली जाती है ठीक है कहा जाता ना किसका नाम अनात्मावाद है अनात्मावाद क्या है किसका मतलब बेसिक सा यही कि जो हमारा सर यहां अत्मा को लिकर के जो बुद्ध के विचार हैं उसमें दिये गए उपनिसद ग्रंथ के विपरी थर उलटे हैं उपनिसद में आत्मा को आस्थाई और सत्य नहीं मानता है बुद्ध ने सास्वत आत्मा का निशेद करते हुए कहा है कि संसार में ना कोई आत्मा है ना ही आत्मा की तरह कोई वस्तू है तो महात्मा बुद्ध कहते हैं कि संसार में आत्मा नाम की कोई चीज नहीं है ना इस परकार की कोई वस्तू है कौन मानता है महात्मा को महात्मा बुद्ध कहते हैं यानि आत्मा में आत्मा परमात्मा में यानि आत्मा में उनका किसी प्रकार का यानि नहीं मानते भी आत्मा को मानते नहीं और कहते हैं कि आत्मा जैसी कोई वस्तू भी नहीं होती है कौन मानता है यह बहुत दर्सन मानता है या महात्मा बुद्ध मानते है ठीक है अगला क्या है अनिस्वरवाद है बौध दर्सन का अगला सिध्धां क्या है अनिस्वरवाद सामान रूप से हम कह सकते हैं कि जगत इस्वर की स्रिष्टी है वह या फूरे संसार के इस्वर ने बनाया है इस्वर जगत को की रचना करता है इस्वर की नियत और पून म बुद्ध ने इस्वर की सत्ता को सिविकार नहीं क्या महात्मा बुद्ध जो हैं वह इस्वर को नहीं मानते हैं भगवान को नहीं सिविकार करते हैं बुद्ध के अनुसार समस्त जगत वह एक प्रकार के नियम से संचालित होता है संपूर संसार उत्पत्ति और विनास के नि इस्वर जैसे कोई सत्ता नहीं है महात्मा बुद्ध क्या कहते हैं कि इस्वर जैसे किसी प्रकार की सत्ता नहीं होती है यानि इस्वर को नहीं मानते हैं विस्व परिवर्तन सील है महात्मा बुद्ध कहते हैं कि जो दुनिया है जो दूरा विस्व है वह परिवर्तन सील है सम संसार बनता है और संसार ओटोमेटिकी समाप्त हो जाता है इसलिए महात्मा जो है वह अनिस्वरवादी है उनका इस्वर में या इस्वरीय सत्ता में किसी प्रकार का कोई विश्वास नहीं है इस प्रकार की बातों को औरी अफवा बताते हैं इस प्रकार की बातों में उनका क कोई भी विस्वास नहीं है, अरे सिध्धान क्या, अनिस्वरवाद का सिध्धान क्या है, बहुत दर्षनिका सिध्धानित की वहिस्वर को नहीं मानता है, तक खासा तोर से यह आपके लिए इंपोर्टन्ट बन सकता है और आपकी एक्जामें उंचा भी जा सकता है जो जो चीजे मैंने आपको पढ़ाए इनको आपको जरूर करके जाना ही जाना है इसी के साथ हमारा जो चेप्टर नंबर 6 रहेगा समाप्थ हो गया चलिए हम लोग अगला चेप्टर देख लेते जो हमारा next चेप्टर रहेगा अगला जो हमारा चेप्टर रहेगा चेप्टर नंबर 7 रहेगा क्या है बहुत दर्सन जिसमें हम लोगों को 4 रसत्यों को बारें पढ़ना है बहुत दर्सन में जो 4 रसत्य बताएगे हैं जिसे पर्थम रसत्य है दूतिय रसत्य है तिरतिय रसत्य है चतुर्थार्शत्र है एक काफी important रहेगा आपकी exam के point view से कि आप से बहुत दर्शन में कौन-कौन से चार आरिशत्र बताए गए हैं दूसरा आपके लिए सबसे important बनेगा अस्टांगी मार्ग क्या बनेगा दूसरा जो आपके लिए important question बन सकता चेप्टर नमबर 7 में जो बहुत धरम में या बहुत दर्शन में कौन-कौन से आठ मार्ग बताए गए हैं जिने हम लोग क्या कहते हैं अस्टांगी मार्ग कहते हैं या इनको ही अस्टांगी मार्ग कहा जाता ठीकेगा 7.2 में क्या है चार आर सत्थ देखेगा बुद्ध ने सत्थ की खोज के लिए यानि जो महत्मा बुद्ध हैं उन्होंने भाई मिरे क्या क्या था सत्ती की खोज के लिए यनि सच्चाई को खोज करने के लिए उन्होंने बहुत बगत बुद्ध ने अपने जीवन में उपस्चित, चार द्रिशों को देखाए दी उन्होंने सान्त हो करके उन्होंने उस पर विचार किया, उस पर चिंतन किया और इस चिंतन के फल्सुरूप महत्मा बुद्ध ने कई सारी चीजों को अनुभव किया यानि महत्मा बुद्ध ने जिन चीजों को अनुभव किया है वही उनके क्या है चार आरसत्य है, महातमा बुद्ध कह सकते हो, या बहुत धरम में, भया जो चीजे अनुभौं की गई है, महातमा बुद्ध ने की, जो चीजे उन्होंने खील की है, उन्ही को कह करके उन्होंने चार आरसत्य बता है, इन अनुभौं की आधार पर ही उन्होंने चार आरसत्यो इसकी उन्होंने खोज की है एक प्रकार्टे उन्होंने जो अनुभो किया है वही चार आरसत्य है एक चार आरसत्य ही बहुत दर्सन का मूलाधार है यह बहुत दर्सन का क्या विया मूलाधार क्या है कि भगवान महतमा बुद्ध ने जो चार आरसत्य बताए है एक कौन कौन स पहला है। जगत दुखों से परिपूर है। महातमा बुद्ध का पहला सत्त का भया। कि जगत यानि पूरी दुनिया मैं दुख भरा है। पूरी दुनिया में जो लोग दुखी है या संसार में जो दुख है उसका कोई न कोई कारण है दूसरा आरे सकती है तीसरा आरे सकती क्या है दुखों का अंत असंभाव है यानि जो भी दुख है उनको समाप्त किया जा सकता है दुखों का अंत किया जा सकता है दुखों को समाप्त किया जा सकता है यह दुख मिरोध है यानि दुख को हम लोग कम कर सकते हैं समाप्त कर सकते हैं दुखों के अंत का मार्ग है यानि दुखों के अंत का मार्ग यानि उसका रास्ता मौजूद दूसरा आरे सत्य है कि भया दुख का कोई ने कोई कारण होता है तीसरा आरे सत्य है कि दुख का अंत किया जा सकता है और चोथा आरे सत्य है कि जो दुख है जिसका हम लोगों को अंत करना है उसका मार्ग भी यानि उसका रास्ता भी है कि हम लोग दुख का अंत कर सकते हैं इसका मार्ग भी है यही महात्मा बुद्ध ने कह सकते हैं चार आरसत्य बता हैं क्या बताएगी यही महात्मा बुद्ध ने चार आरसत्य बता हैं देखेगा पर्थम आरसत्य देखेगा संसार के प्राणियों का निरंतर दुख में देखकर के बुध ने निश्य किया की संसार में दुख है। क्या भया दुख ही दुख भरा पड़ा है, हर व्यक्ति किसे ने किसी प्रकार से क्या है, दुखी है, और उन्होंने इसको क्या सत्य माना है, कि भया पूरी दुनिया में सच में क्या है, दुख तो भरा ही पड़ा है, और पहला आरशत उनका यही बताता है, कि दुख का संतार है तंसार में हर जगा पर दुख ही दुख है हर व्यक्ति को किसी ने किसी प्रकार का कश्च तो है ही ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस दुनिया में दुखी ना हो पहला आर्शत है दूसरा आर्शत क्या है भारतिय दार्थनिकों ने तंसार को दुख में जान करके उसके कार क्या है इसके संबन में सभी दार्षनिक जब पूरी दुनिया में दुख है तो दूसरा आरशते महत्मा बुद्चते हैं कि दुख का कोई न कोई कार्ण होता है जब पूरी दुनिया में दुख है तो दुख का कोई कोई कार्ण तो है न ऐसा थोड़ी कि कोई भी आदमी बिन अपने मंग से दुखी है उसका कोई कोई कारण होता है लेकिन संसार में जो दुख है उसका कारण क्या है इसको लेकर के जो विद्वान लोग है जो सभी दार्षनिक हैं वह एक मत नहीं हैं हर कोई दुख का कारण क्या है अलग-अलग प्रकार से बताता है भई दूसरा रह सक कि दुख का कारण होता है तो दुख का कारण क्या है इसको लेकर के जो दार्षनिक है जो विदवान लोग है उनमें एक मत नहीं उनके एक विचार नहीं है हर विदवान कह सकते हो अलग-अलग प्रकार की बाते कहता है कोई दुख का कारण कुछ बताता है और कोई दुख का क अलग अलग कारण बताएं हैं ठीक है अगला देखेगा तिर्ती आरसत है की 먹고 कि आउगा है तो क्या हैं नोBut कि संसार, कि संसार में जो दुख है, उसका अंत भी होगा, ऐसा नहीं है, कि संसार में दुख बना ही रहेगा, वया सुख दुख तो आता जाता रहता, तुम सब ने सुना भी हो न, कि वया हम लोगों के जीवन में सुख और दुख तो लगा ही रहता, वया कभी सुख होगा, क किसी आदमी के जीवन में सिरफ दुख है दुख भरा पड़ा है या किसी जीवन ऐस आदमी की जिसके जीवन में सिरफ सुख भरा पड़ा है तो सुख और दुख का एक प्रकार से मिलावट है कह सकते हो कभी सुख है कभी दुख है कभी सुख है कभी दुख है इसलिए क्या है दुख का अंतभी है, यहीं दुख का क्या है, अंतभी होगा, यहीं दुख को समाप तभी हम लोग कर सकते हैं, दुख का समाप, यह क्या है, तिर्टी आरसति किसने बता हैं, बुध ने बता हैं, महातमा बुध ने, तिर्टी आरसति क्या बता है, कि यह क्या है, दुख का अं जब दुख ही दुख भरा पड़ा हो, खता भी खता मनी होगा, उसका अंत होगा ही होगा, यह तिर्थी आरसते में, अब देखे चतुर्थारसत क्या है, तिर्थी आरसत के बाद, जो चौथा आरसत है, उसमें बता गया है, महात्मा बुध्ने बता है कि दुख का निरोध है, महात्मा बुद्ध का जो भई अंत है, उसका मार्ग भी है, और चतुर्थारसत क्या है, चौथा आरसती है कि जो दुख है, उसका अंत का मार्ग भी है, ऐसा नहीं कि दुख का अंत भया हो ही नहीं सकता, उसका कोई रास्ता नहीं नहीं, उसका रास्ता भी यानि उसका म यही महत्मा बुत्य वया चौथार सतु उन्होंने बता है यहां मार्ग सभी के लिए खुला है वया हर व्यक्ति अपने जीवन के दुख का अंत कर सकता है और उसके लिए जो मार्ग है यह सब के लिए खुला है तो नहीं किसी खास लोगों के लिए खुला हो कुछ लोगों के लिए खुला हर व्यक्ति के लिए क्या है यह खुला है कि वह अपने दुख के मार्गों को खोज सकता है हर व्यक्ति दुख के मार्ग पर जाकर कि अपने दुख का अंत कर सकता है या दुख को कम कर सकता है ठीक है चाहे वह सन्यासी हो चाहे वह ग्रस हो इस मा के मार्ग पर चले दुख क्या हो जाएगा इसका मार्ग भी महात्माबुद्ध के कि इसे आठ मार्ग बता हैं इसी को हम लोग बोलते भया महत्मा बुद्ध के अस्तांगी मार्ग देखो जैसे महत्मा बुद्ध ने बोला कोई दुख का अंत करने के लिए आठ मार्ग है ना यानि उन्हें मार्ग बता है ना तो महत्मा बुद्ध ने कौन-कौन से मार्ग बता है जि आठ ऐसे रास्ते जिनके जरिये हम लोग दुख का अंत कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? दुख का अंत किया जा सकता है, दुख का खात्मा किया जा सकता है, उसके कौन-कौन से मार्ग हैं? आठ मार्ग महात्मा बुद्ध ने बता हैं, पुसी को हम लोग क्या बोलेंगे? अस्ता करने के लिए आठ मार्ग बता हैं यानि आठ अंग बता हैं और महत्मा बुध ने अस्तांगी मार्ग कहते हैं यानि उन्हों ने जो आठ रास्ते बता आठ मार्ग उसी को हम लोग क्या बोलते हैं अस्तांगी मार्ग कहा जाता है और ए आठ मार्ग इस परकार हैं तो महत्मा ब अंध्नों का मूल कारण अविद्या है क्या है कि अगर व्यक्ति के रिद्या ही नहां है पढ़ा लिखा नहीं है इस्दिया दृष्ट्रको मानना दुख बेश्पुमा का दुखो के कारण को सुक समझना मि इस्दियाग है इस अज्ञानता का कारण जो व्यक्ति अज्ञानी है जिस व्यक्ति को ज्ञान नहीं है वह क्या है उसके दुख का कारण बनेगा ही बनेगा खीधि अज्ञानी व्यक्ति जो चीज नहीं है उसको भी माण लेगा यानि व्यक्ति अनात्मा को आत्मा मान लेगा शिकः अस्त्य को सत्य मान लेगा यह हमारे दुख का कारण बनता है जब हम लोग किसी चीज को नहीं जानते हैं, तब वो हमारे दृष्टा कारण बनेगा ही बनेगा, यानि अगर आप में दूर दृष्टी नहीं है, किसी चीज को देखने का नजरिया आप में नहीं है, यानि आगर आप अध्यानी है, अविद्या है, यानि आप, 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 आपके पासं विद्या नहीं है तो आपकी दृष्टी हो रही हैंगी दृष्टी आपको देखने का समझने का तरता कारण और ये क्या है एक दुप का आरश्ट आप संकल्प क्या है देखेगा सम्यत संकल्प कार्थ है बुध ने चार आर्शत को जीवन में पालन करने के बताया है बिवहारिक दिश्टी से बात करें तो तो किसी रोग के लिए बैद द्वारा लिखी गई दवाई का नाम जबते रहने से रोग ठीक ने होता है योग को दूर क महात्मा बुध कहते हैं हम लोगों को व्यक्ति जो दुखी है तो दुख को छोड़ने के लिए हमको संकल्प लेना पड़ेगा जिस प्रकार से जैसे कोई आजमी बिमार है तो डाक्तर के पास जाएगा तो डाक्तर उसको दवाई लिखेगा तो दवया तो खानी पड़ेग तो उसी प्रकार से संसार में जो दुख है उसको दुख को छोड़ने के लिए संकल्प लेना पड़ेगा तब आप संसार में आपका दुख समाप हो सकता है यानि आपको संकल्प सील होना चाहिए आप किसी चीज को ठान लो भाई आज यानि जैसे भीस्म परतिग्या नहीं सर सकते हैं दुख को सवाब्स पिया जा सकता है क्या है, महात्मा बुझ का दूसरा मार्ड है, समयक वाक्ष, समयक संकल्प के बाद समयक वाक्ष, यांगि हम लोगों को ऐसी वाड़ी बोलनी चाहिए, ऐसी बाते बोलनी चाहिए, जिससे किसी व्यक्ति को बूरा न लगे, और दूसरा असत्य नहीं बोलना दिए जो व्यक्ति असत्य बोल रहा है जूट बोल रहा है वो दूसरे का और रहा है धूट बोलना कर दों किसी को गलत सब्सक्राइब करोगे इन चीजों को बोलने से कहने क्या होगा यह हमारे डुषुका कारण बनेगी बनेगी सत्यों प्रिये बचनों का प्रियों करना है हम लोगों को सबसे मीठा बोलना चाहिए, क्या बोलना चाहिए, हम लोगों को हर व्यक्ति से क्या करना है, मीठा बोलना है, क्या करना है, हमें सम्यक वाक्य अपनी वारी पर कंट्रोल करना है, अच्छा बोलना है, किसी को बुरा नहीं कहना है, और जो व्यक्ति धूत बोलेग दूसरे को गाली देगा, निंदा करेगा, ये सारी चीजे हमारे दुख का कारण बनती हैं, इसलिए हमें सभी व्यक्तियों से प्रिये वच्चन बोलेने चाहिए, अगला सम्यक कामांत, यानि निर्मार प्राप्ती के लिए सम्यक वाक कानुसरन करना ही परियापनी है, सम्यक भुआक अर्थात प्रिय और सत्य बोल करके भी बुरे कार करके निर्मार का लख्च भटक सकता है, इसलिए बुद्ध ने सम्यक कामंत का पालन करने में, यानि बुरे करमों का स्याग करना जाहिए, महत्मा बुद्ध कहते हैं, व्यक्ति को जो बुरे कर्म हैं, जो बुरी चीजे हैं उनको छोड़ देना चाहिए अगर व्यक्ति बुरी कर्म को बुरी बातों को नहीं छोड़ेगा तो वहां उसके दुख का कारण बनेगा ही बनेगा महत्मा बुद्ध का आच चौथा मार्ग क्या है यानि समयक्त में कहते हैं कि व्यक्ति को अपने बुरे कार्म को चोड़ देना चाहिए और व्यक्ति बुरा करता रहेगा वुरी चीजे करता रहेगा वहां उसके लिए भया क्या होगा व्यक्ति को जोड़ नहीं बोलना चाहिए व्यक्ति को बस में रहेगा वो उसके दुख का कारण बनेगा ही बनेगा अगला क्या है आच्तागिमार में सम्यक आजिवकार योलूगों को अपनी रोजी रोटी सही तरीके से कमानी चाहिए यो व्यक्ति धोखे धोखा धड़ी करके विस्वत ले करके लूट पाट करके अत्याचार करक यानि गलत तरीके से अपनी आजिव का यानि रोजी रोटी को कमाएगा वह उसके दुख का कारण बनेगा ही बनेगा सम्यत आजिवता में भगवान बुद कहते हैं महत्मा बुद कहते हैं कि जो व्यक्ति धोखा करके रिस्वत ले करके लूट पाट करके अत्या चार करके दूसरों को दूसरों का अहित करके दूसरों का दूला करके जो व्यक्ति रोजी रोटी कमाने का प्रियास करेगा वह प्राप्ति में रह सकता है इसके पीछे हमारे मन में जम्य हो पुराने को विचार है यह व्यक्ति को अपने बुरे विचारों को छोड़ देना चाहिए क्या है व्यक्ति को अपने बुरे विचारों को छोड़ देगा व्यक्ति क्या हुँआ कि व्यक्ति को हमेशा अपने मन में अच्छे भाव रखने के लिए आप उसके बारे में बुरा ना वोले हम लोगों को दूसरे लोगों का अच्छा हो ऐसा सूचना चाहिए, मत सूचना फ्लाने का खराब हो जाए, वैसा हो जाए, वैसा हो जाए, यह नहीं, क्या है कि व्यक्ति को हमेशा अपने मन में जो गंदे विचार हैं, जो पुविचार हैं, वह अपने मन में नहीं लाने चा चाहिए ती वह सद्यों उसको याद रखे याद रखे याद महत्मा बुद्ध कहते हैं कि व्यक्टि को जिनकी जोगा ज्यान है उन चीजों को याद रखने यानि हम लोगों को उसको रिकॉल करते रहना चाहिए अगर आपने सत्य बोलना सीख लिया है अगर आप सम्मेक पी है जो मैयमूरी है उसको याद में रखना क्या है जरूरी है जो रहेंको याद रहेंगे तो हम अच्ती है बहुत ज्यादा जरूरी है क्या है जी बहुत ज़्यादा जरूरी है सम्यक स्मृति में इसी बात को महत्मा बुद्य है कह रहे हैं ठीक है अगला क्या सम्यक समाधी सम्यक समाधी से हम ध्यान कह सकते हैं कि सम्यक दृष्टी से ले करके सम्यक ब्यायाम तक उपर बताये गए सात नियम साउधानी पूर्ब जाहिए नि महत्मा ऑफच्द्व को सभी और रायों सो दूर रहना चाहिए वृत्व को साथ रहना चाहिए मुपतिН्य नीवारन का उंस्द सापान है माहत्मा ऑफ्च्द्व क Whole रहन कर देना चाहिए समय समधी के बाद भगवान के हवाले कर देना चाहिए व्यक्ति को समस्त गुरायों से दूर रहना चाहिए अच्छायों को अच्छायों का साथ करना चाहिए और अपने मन पर यानि अपने चिपर संयम रखना चाहिए कौन कहता है महत्मा बुद्ध कहते हैं ठीक है बुद्ध के अनुसार समस्त गुरायों को दू समयक समाधी के पास आजागा चार अवस्थाओं को पार करके निर्वान प्रात्व कर लेता है व्यक्ति जो है वह चार स्टेज हैं तब जाकर कि उसको समाधी यानि वह अपने को परमात्म यानि सरीर छोड़ देना चाहिए गई इस बात समाधी मतलब जब कोई व्यक्ति सब्सक्राया तब आटम्य समयक समाधी के योग बन जाए गया और महत्यां बुद्र ने कह सकते घता हैं बहुत धरत्तन क로 महत्या जाने करके ऑंको पूर्चा जासकता है इसी के साथ हमारा जो साथोंगत है समाफ्थ हो गया चलिएगा हम लोग अपना अगला नेस चप्टर देख लएगा गया च्प्ट नंबर 8 क्या है संख्या योम योग दर्सन का सुरूप यह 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 संख्या और योग दर्सन के सुरूप तो सबसे देखे इसमें हम लोग देखेंगे संग्षा के प्रणायता यानि संग्षा का जो प्रशिपाद किसे ने दिया है महार्शी कपिल ने संग्षा साहित क्या है और दूसरा योग को योग के महर्शी कौन माने जाते हैं महार्शी पतंजली और योग साहित क्या है ये काफी इंपोर्टे प्रभीत में कपिल नाम नामक चार व्यक्तियों का विब्रण उपलग है उन्हीं कपिल नाम के कह सत्व या चार महर्शी है चार व्यक्ति हैं उनमें से एक कल्यूग में जो गौतम रिसी के वंसज थे जिनके नाम पर कपिल वस्तू नगर की अस्थापना हुई है दूसरे कप कपिल वय जो कदम रिती की पतनी के देहूती के समक्ष प्रगट हुए थी ठीक है और अगस्त 1299 में भागवत के चिलतिये इसकंद में परजापती कतम और मनुपित्री देहूती के पुत्र कपिल ही विश्णू के अवतार कहे गए ही और इन्हीं को संक्षा का प्रथम वच करता माना गया इसको जो महरसी कपिल है उन्हीं को ही माना जाता कि उन्होंने ही संक्षा की शुरुआती है तोन है महरसी कपिल को माना जाता है और महरसी कपिल कौन है कहसती इनको विश्णू का आवतार माना गया है ठीक है और मनु पुत्री देव हुती के पुत्र ही कपिल हैं तोन है देव हुती हैं उन्हीं के पुट्र है कपिल और इनको ही क्या मौत के ते में महरसी कपिल माना जाता है और इन्हों नहीं संख्या इनि जो नम्बर निता एयं अचींै के चिंप वर्माजी फोटर और अगनी के का उतार थे इनहें ही संख्या सूत्र गृण्ट की सझते हैं देव गृटी के पूतर हैं। इनको विष्णू का अवतार माना जाता किसको माना जाता है महर्ती कपिल को संख्या साहित क्या देखेगा संख्या दर्सन का साहित अती विशाल है देखो बहुत संख्या तो बहुत सारी होती ना उसका तो वही सानी नहीं यह संख्या दर्सन का संख्या सूत्र की रचना महर् सिंक्ष्यक कपिल ने लिखा है जिसकी कुल सो 17 सूत्र हैं in में संख्याधरतन के मूल सिध्धांत को विवेचना किया गया इस्विज में संख्या सूत्र पर अनिरुढ ने चौदा और पंदर्मी सताबदी में अनुरुढ बृत नाम की व्यक्षा लिखी जो संक्षा सूतर की प्राचिन्तम व्यक्षा है सोलमी सताबदी में विज्यान भिच्छु ने संक्षा वचन भास की रतना कही जाती अनुरुध गृत ने सत्रुमी सताब्दी में महादेव नामक विद्वान ने संख्या सूत बृतसार नामक पीका लिखी है यहीं महार्थी कपिल ने सबसे पहले संख्या सूतर लिखा उसके बाद चवदुमी पंदुमी सताब्दी में अनुरु लोगोंने संख्या स्ताहित को लिखा है अगर हम लोग बात रहे हैं और इसको सबसे पहले किस ने लिखा था महर्षी कफिल ने लिखा था उसके बाद कई सारी महर्षियों ने मनीशियों ने संख्या सब्द कह सकते हैं कि संख्या सब्द कह सकते हैं कि हम लोग संख्या पद में दूर विभग तक अर्थ है संख्या का मतलब होता है इस दर्थन में प्रकृति यों पूरुस संख्या के कैसे कलो की प्राप्ची के मार्ज बताएगे प्रचिपात क्या है जिसे संख्या कहा जाता है दूतिय प्रकार की संख्या को सब्द अर्थ गर्णा है संख्या दर्थन में पचीस तत्व की गर्णा की यानि संख्या जो दर्थन उसमें कितने तत्व या पचीस तत्व की गर्णा की है इसलिए भी से संख्या कहते हैं, ठीक है? पचीश तत्य हैं, संख्या के विद्वानों ने तत्य की गर्णा करते हुए प्रकृति को ही जगत का काण माना है, यहनि 24 तत्यों की उन्हें ने गर्णा की, यहनि संख्या साहिप की बात नहीं, यह 25 तत्य कौन कौन से जैसे मन, पाँच इंद्रियां, पाँच करम इंद्रियां, पाँच तंत्रिकाएं, पाँच महा सूत्र और पुरुष, यह क्या है? संख्या के 25 तत्त्त हैं, यह जो मैंने आपको बताए, यह संख्या के 25 तत्त हैं, यहनि हमारी पाँच करम इंद्रियां, पाँच ज्यान इंद् परदान पांच तंत्र मात्राएं और पांच महाभूत और पुरुष यह क्या है संग्षा के 25 तत्व हैं पांच ज्यानिंद्रियां पांच करमिंद्रियां पांच महाभूत और एक मन या 16 विकृत हैं पांच तंत्र मात्राएं महत और अहांच करतिर्ति और बिखृत दोनों हैं इनको माना जाता है अगर हम लोग बात कर रिख्युक्त संग्षा के बाद अग्ला हम लोगों के हापर पड़ना योग के बारे में व्याइव की शुरूआत हमारे देश में और योग पर सबते कंहे पर कह सकते हैं कि भारत में योगिकी पन्जली की जरिये ही माने जाती है। तो योग योग का अर्थ है समाधी। लिटकर है? निरोध का नाम ही योग है यह चित का भीप्राय कारण अर्थात मन, बुद्धी और रहेंकार है यह इसको हम लोग यहां यहुग दर्सन के प्रणेता महर्ती पतंजली माने जिसे हैं योग का जो दर्सन यह यह कुझे पूरी फिलोस्पह उसको किसी ने दिया है महरसी पतंजली ने दिया है ठीक है एध्यपी प्राण विद्या और योग का उलेख बैदिक साहित में सहिताओं से लेकर के उपनिसद तक किया अगर हम लोग बतें चाहे हमारे वेद हैं पुरान हैं या हमारे उपनिसद हैं सहिता हैं सभी में हम लोगों को योग के बारे में पढ़ने को मिलता ही मिलता है और योग पर किताब किसने लिखी थी महर्सी पतंजली ने महर्सी पतंजली ने ही सूत गरंथ लिख करके जंता को योग दर्सन के परमाचार कहलाने लगे यही कान है कि इस दर्सन को पतंजल दर्सन भी कहा जाता है पतंजली प्राणित सूत गरं नाम महरती पतंजलí ने कहिसे किताब किताब लिख्या यूग-सूत्र निंए योग के बारे में किसके बारे में किसके वारा है भासे जो योग13 योग साहित क्या देखेगा पतंजली योग सूतर जार्व आन्तिम इस इस आर्थम में इसके असरी lasts की फूसरा कोई उपलब नहीं है जो इस नृतर के ब Natomiast चाहर पदो वहां जोरह चाही सुत्र हैं वहीं चाही में बता न बातुर आझें निकाल करकम tout तथा इसमें कुल 195 सूत्र हैं जो महर्ती पतंजली ने योग सूत्र नामक किताब लिखिया है उसमें कुल 195 यानी 195 सूत हैं ठीक है योग दर्सन इस्वर विशयक मत को छोड़ करके संख्या द्वारा सुकृत पूरी सत्थ मिमान साथ्वा सुविकार करता है योग पर व्यास या योग भास भी कहलाता है ब्यास के भास पर मिस्र ने अत्यंत प्रमाणिक तीका लिखी है या तीका उनके भास में लिखी गई है योग भास का मर्म समझने के लिए हम लोगों को योग विद्ती रसना की गई है या भास का विवेशना भर नहीं करता है यानी योग को ले की बातने तो यहां पर आवदिनिक प्रसिद संख्या योग 4 अरयनन्दा अरणत कि न रिखा के इसके अत्रिक्त योग सूत के योग कंडि को ले करके अनेक परकार की किताबें अनेक परकार की सुष्ट के अनेक प्रकार की टीका हैं लेकी गई हैं इनमें से कह सकते की बृत्ती ठीक है माड़ी प्रभा योग माड़ी भर्मा अनंत पंडित योग चंद्रिका या योग सुधाकर की कई प्रकार की चिताब है यानि योग को लेकर के कई प्रकार की टीका कई प्रकार की कुष्ट के कह स सूत्रे कि ने लिखा महर्सी पतंजली ने जिसमें उन्होंने चार पद लिखें चार यानि पार्टों में बाठा है जिसमें से को लिखे जिससे योग को लेका कईच सकते हो कि योग को लेका करके भस्वती नावक किताब रिखे कर किताब का नाम है योग योग मनी प्रभा किताब लिखी गई योग चंदरिका योग सुधाकर यानि ये सारी किताबे जो है योग पर ही सारी लिखी गई योग और जब महरती पतंजली ने योग सूत्र लिखा उसके बाद उनके बाद कई सारी किताबे थी जो कई सारी पूस्तके थी वहाँ योग प पुरुशयों गुन शूत्र Fourth नम्मर 9 काफी important है जिसमें संख्या कारिका में प्रतिपादित प्रकृति क्या है संख्या कारिका में प्रतिपादित पुरुस क्या है और संख्या कारिका में प्रतिपादित गुण सूत्र क्या है तो संख्या कारिका में प्रकृति संख्या कारिका में पुरुस और संख्या का कारण में गुरुसूत्र ठीक है इन तीनों चीज़ों के बारे पढ़ेंगे क्योंकि आपके एक्जाम में कम से कम तीनों में से कोई न कोई एक तो जरूर आएगा ही आएगा जो कि आपके 10 नंबर में या फिर 20 नंबर में पूछा जा सकता है ठीक है सबसे पहले देखेगा 9. 9.2 क्या है देखेगा तंख्या कारिका में पर्ति पादित प्रकृति क्या देखेगा प्रकृति विसुका मूल कारण है वहाँ विसुका क्या है मूल कारण है यह असीम और अनादी अनंत है वहाँ जो प्रकृति है ना इसका कोई अन्त नहीं है ठीक है इसका कोई असीम यह पूरी दुनिये में जितने पर्दार्थ है उसका कारण परकृति ही है किन्तु यह सोयम अकारण यों स्वतंत्र है प्रकार्थे क्या है यह स्वतंत्र और अकारण है इसलिए इसे परदान भी कहते हैं चानि परकृटी को या इसको क्या कहते है या इसको क्या जहता है इसको परदान भी कहते है यहां देश और काल की सीमा से परे प्रकृति यानि जो हमारा नेचर होता है वह देश से साल से यानि समय से भी क्या है परे है यानि आगे है यानि नित्य और अचेत है यानि जो प्रकृति है तो वह यह नित्य और अचेत होती है ठीक है इसका ज्यान हमें पर्टक्स द्वारा नहीं होता है यानि प्रकृति का जो ज्ञान है उसको हम प्रत्यक शुरूप से नहीं प्राप्ट कर सकते हैं इसके गुणों के आधार पर अनुमान की सहायता से ज्ञान प्राप्ट हो सकता है यह प्रकृति का हम फिरब अनुमान लगा करके ही ज्ञान प्राप्ट कर सकते हैं यह वास्विक है क्योंकि इसके कहे जाने वाले समस्तत्त उत्पन होने वाले एक देशिये अर्थात ब्याप्त स्रमण करने वाले अर्थात एक से दूसरी अस्थान पर गमन करने वाले अनेक अपने कर्मों में अनिश्चित समय में आने वाली इनी काणों में लीन होने के काण एक परतंत्र है ठीक है जिसे प प्रकृति कर सकते हैं प्रकृति का क्या है प्रकृति का क्या कोई स्थानी और यह कोई से घिरा पड़ा है ठीक है महदी में व्यक्त अपने काणों से युख्ष है प्रकृति के कार आता है कार होने से इसका विनास होता है यह अनित्त माने जाते हैं सर्बत व्याप्त ना होने वाले यह व्याप्ती है यानि क्रिया सील होते हैं प्रकृति एक ना होकर के अनेक है व्यक्त का हमारी जो प्रकृर्टी जिसका कोई अन्त ही नहीं है क्या है कि हमारी प्रकृर्टी नहीं है प्रकृर्टी नेचर डिक्ने सूल पेड को धेज पत्तियां तनी सितना प्रकिर्टी में तुमको अलग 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 प्रकार का जिव दिखाई देगा प्रकिर्टी में तुमको अलग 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 प्रकार का जन्ति दिखाई देगा ना प्रकिर्टी में या जब आप सब को पताग रामायड में जब सोने का म्रिग सोने का हिरन जब सीता जी देखती हैं तो भगवान राम से कहते हैं कि यह प्रभू वो सेनों सोने का म्रिग दिखाई दे रहा क्या यह सत्य है तो भगवान राम इस बात को कहते हैं प्रकृति को लेकर के कहते हैं कि प्रकृति में कुछ भी संभाव है यानि प्रकृति में क्या है हर सीज संभाव सोने का म्रिग भी हो सकता है कौन कहता है भगवान राम इस बात को कहते हैं यानि मेरा कहने को मतलब है कि प्रकृति क्या है उसका ना तो आदी है ना तो उसका कोई अंत है प्रकृति में कुछ भी संभव है प्रकृति इतनी जादा खूब सूरत है कि आप उसके बारे में विचार भी नहीं क इसे बोलते हैं प्रकृति ना तो आदी हैं और ना तो इसका क्या है एक प्रकृति दूसरा पुरुस पुरुस को ही आत्मा अथ्वा यग्ड कहते हैं प्रकृति के समान पुरुस भी अनादी तत्व है पुरुस प्रकृति और व्यक्त दोनों के विक्रीत निर्गुनी विवेकी अभिसय आसाध्ण चेतन और अप्रिस्मी है किन्तु परधान की भाति ही पुरुस भी कान हिंता और मित्य है एक व्यापक की भाती अनेकता में विद्वान है पूरुस की सत्ता स्वयम सिद्ध है अगर हम लोग बात ने जो भाईया पूरुस है पूरुस की सत्ता क्या है या स्वयम सिद्ध है इसका आश्तित निर्विवादित है मैं हूं यह मेरा है ऐसा प्रतेग व्यक्त से जिसे कहा जा रहा है वह पूरुस और आत्मा है यानि पूरुस क्या है यहां पूरुस न यह नहीं कि पूरुस और महिला नहीं बलकि पूरुस को हम लोग आत्मा कह रहे हैं मैं की अनुभूती सभी करते हैं या पूरुस यानि हर कोई व्यक्ति मैं की अनुभूती करता ही क करता है इसके लिए किसी प्रमार किया सकता नहीं होती है मैं के लिए यानि पूरुस के लिए अपना आत्म नहीं होती है कोई भी व्यक्ति अपना अस्तित आस्विकार नहीं कर सकता है अपना अस्तित मानते हैं मैं नहीं हूँ ऐसा कोई व्यक्ति नहीं कह सकता है क्योंकि हर व युक्ति की आउसकता नहीं यानि क्या है पुरुष के लिए आत्मा के लिए किसी बाहरी चीज़ की जरूरत नहीं है आत्मा स्वयम प्रकास है कि इसमें क्या है स्वयम का प्रकास है इसे प्रकासित करने या बतलाने के लिए किसी अन्य चीज़ की आउसकता नहीं है यानि इस उसको खंडित नहीं किया जा सकता कि लिए जिस संख्छा ने युक्त का सहरा लिया है। उसी प्रकार फूरुस ने अस्तित को भी सिद्ध करने के लिए तरकों की साधर यानि जो पूरुस यानि जो आत्मा है उसने खुद को सावित करने के लिए अपने सर्क यानि जो सर्क है उसका सहरा लिया है यह संख्याकारिका में इस प्रकार प्रसुत होते हैं ठीक है अगर ह कि हार व्यक्ति मैं को स्विकार करता है कै необход Allah यही जिस को करें आत्मचेतना करें क्या कर राजी है अत्मचेतना होती ही होती है नैं यह होता न हर व्यक्ति में आत्मा चेतनाना है न अत्मा कत्री यह हर व्यक्ति जो है। को स्वविकार करता अगला देखेगा 9.4 में देखेगा तंख्याकारिका में प्रति पाधित गुंशूतर क्या है साथ्विक रजटस ताम तीन गुण यह प्रकृति के धगटेश्चत का नाम ही प्रकृति है यह प्रकृते में तीन तत्व है नहीं प्रकृति सैट्व ओस् CC ए प्रकृति भी में से इन गुनों को अलग नहीं कर सकते हैं, इन गुनों के कई अर्थ हैं, जिसे धरम, दोरी, आपरधान, सहकारी, किन्तु यहाँ गुन अधरम नहीं है, प्रकृति का विसलेशन करने के लिए हमें तीन प्रकार के तत्तों की जरूरत पड़ती है, इनहीं का नाम त्रिगुन है, क्या है, इनी का नाम का नाम कियाै, इनहीं गुन कहने जहां, रस्ति या डोरी के उनको को तरहा आपसमें जो कर aumentar कर करते हैं, यहां मिलकर के पृष के लिए बंधन का करते हैं, जो प्रकृति के जो तीन गुन हैं, वह क्या है ADA उसके लियानिया आत्मा के लिए बंधन का काम करते हैं又 भी केवल अनुमान गम में यह क्योंकि प्रकृती की भाति वियम और अनुमान होता है कार और कारण का थिगाय संबंध माना गया है कार के गुण कारणों के गुण कारणों में पराया जाते हैं कार संपदा कारण में गुणों का समाहित रहता है यही कारण है कि हमें विशाय सुरूप कार को देख करके गुणों का सुरूप यानि हम लोग काम को देख करके उसके सुदॉप यानि उसके आकार को रहें पता लगा लेते हैं तो प्रकृति में और युह यहीं प्रकृति को विया बनाते ही यह उसकी क्या करते हैं रशना करते हैं यजु गुण साम गुण ठीक है यह what प्रकृति के प्रकारते बंधन में बांध रहते हैं जो बहुत इंपोर्टेंट है मनुस्य को भी प्रकृति में बांधने की छम्ता कौन रखते हैं कि जो प्रकृति के प्रकृति क्या है इस की आपको क्या कर देना है कि अच्छे से आपको लिख देना है लगता है कि इसमें से कम से कम एक पोष्चन आपको 10 नमबर में सायद देखने को मिल सकता है 10 नमबर के लिए वैसे भी 2,5 पेज लिखना इस से ज़्यादा मिखना और 20 नमबर के लिए कम से कम आपको 4 पेज को लिखना ही होगा इस बात को जरूर ध्यान में रखियेगा चलिए अगला जो हमारा चेप्टर रहेगा 10 नमबर दसमा चेप्टर भी हम लोग क्या क्र लिए उसको देख लेते जैसे काफी इंपॉटेंट हो सकता है और आपके एक्जाम में कोईचन आपके पूछा भी जा सकता है क्या है एक काफी important question है जो कि आपके exam में आने के chances क्या है सबसे ज़्यादा है अस्तांग योग आपका 20 नंबर में आ सकता है कितनी नंबर में पूछे गवाल मेरे एक 20 नंबर में question आ सकता है कि अस्तांग योग बताईए तो अस्तांग योग चलिए हम लोग पढ़ लेते कि योगी आपके लिए काफी important रहने वाला सबसे पहले देखेगा 10.2 में क्या है अस्तांग योग देखेगा अस्तांग योग में यानि आठ योग है अस्तांग यानि मतलब आठ योग मतलब योग और अस्तांग योग में कौन कौन से योग देखो जैसे यम, नियम, आसन, प्रानायाम, प्रत्याहार, धारना, ध्या यहां अस्टांग योग हैं यम नियम आसन प्राणायाम और प्रत्याहार एक पांच पंच अस्टांग हैं तो एक प्रकार से धारना ध्यान समाधी यानि तैयारी की मात्रा है आता इन पांच योगों को बहीरंग धारना और धारन ध्यान समाधी के अंतरगत साधना कहा जाता ह जहां सबसे पहला यहां बतला देना आवस्था है कि योग के आठ इन अंगों को संदर्वित में आया समाधी कही जाती है, इस्टांग योग संयम रखना चाहिए ठीक है यानि उसको एक प्रकार से कह सकते हो कि व्याकुल नहीं होना चाहिए हर एक चीज पर संयम रखना चाहिए धीरज इसको बते हैं धीरज रखो धीरज धारण करो यहम का मतलब क्या है संयम यहम योग का पर्थमंग है यहम जो है योग का संयोग को यम कहते हैं एक और देखेंकर यम के भी 5 अंग होते हैं जो यम है यम के 5 अंग बताएगा और यम का पहला अंग क्या अहिंसा यानि व्यक्ति को अहिंसक होना चाहिए इंसान को किसी भी प्राणी जीव जन्तु को कष्ट यानि उसको फीरा नहीं पहुचानी चाहिए यह भईया अहिंसा दूसरा क्या सत्य व्यक्ति को किसी भी प्रकार का जूट नहीं बोलना चाहिए उसको हमेशा सत्य बोलना चाहिए, क्या है, यम का दूसरा नियम क्या है, कि व्यक्ति को हमेशा सत्य बोलना चाहिए, वस्तुता मारी और मन, यानि हमको सच्चाई बोलने चाहिए, काभी भी जूट ना बोलें, जो सच हो वही बोलें, किसी व्यक्ति के परती मन में किसी प्रक और दूसरा की वस्तू का पहरनि करना ही उसकी इच्छा ना करना जाहिए। यानि यम का चोथान यम क्या ब्रह्मचर व्यक्ति को सभी इंद्रियों को एक प्रकार से सैयम करके क्या करना चाहिए ब्रह्मचर का पालन करना चाहिए व्यक्ति को मन वाणी और सरीर में होने वाले सब प्रकार के मैथुनों पर आवस्था में सदा त्याग करके सब प्रकार क बीर से रक्षा करना ही ब्रह्मचर है क्या है बीर की रक्षा करना ही क्या भया ब्रह्मचर है और व्यक्ति को कम से कम पचीश वरस तक क्या है ब्रह्मचर का क्या करना चाहिए पालन करना चाहिए क्या करना चाहिए ब्रह्मचर का पालन करना चाहिए पचीश वरस तक कितना कप चाहिए परिहार क्या है आप रिहार ग्रह क्या है कि स्वार्थ के लिए मम्ता पूर्बगम धन संपत्ती भोग-सामगरी का संचय नहीं करना चाहिए जोसी हमारी जरूरत है हम लोगों को वहीं कीजियर हुईुए तरफ सनक्रक्रादट नहीं करना चाहिए पैसा किसी प्रकार की चीजों को इकठा करने की कोई भी जरूरत नहीं है जो जीवन में जरूरी है वही चीज हम लोगों को इकठा करनी चाहिए ठीक है और फालतू की चीजें फालतू का कुछ भी हम लोगों को नहीं रखने चाहिए यह यम क्या है पांच अंग है यह क्या ब इसके अंतरगत बताया गया है क्या करें नियम का सामान अर्थ है नियम का मतलब क्या भया जो योग के नियम कानून है उनका हमको पालन करना चाहिए ठीक है यह हमें हमेशा DC प्लेन में रहना चाहिए जो नियम जो कानून बनाए गए है उन नियमों और कानूनों को हम लोगों को क्या करना है पालन करना है क्या करना जी हम लोगों को उन नियमों का कानूनों का क्या करना चाहिए पालन करना चाहिए उनको हम लोगों को क्या है मानना चाहिए ठीक है क्या है जो भी नियम कानून है उन समस्त जो नियम कानून बनाए गए है उन समस्त नियमों को कानूनों को हम लोगों को मानना चाहिए इसके भी पाँचंग है यानि नियम के भी पाँचंग है नियम के पाँचंग कौन कौन देखेगा पहला है सौच सौच यानि बाय और अभ व्यक्ति को रोजस्नान करना चाहिए और अपने सरीर की सफाई करनी चाहिए Во ये, 5 नियम में क्या है पहला वया नियम के व्यक्ति को खाना चाहिए अनावश्यत पदार्थों को नहीं खाना चाहिए जरूरत से जदा खाना खाने की कोई जरूरत नहीं है जितना सरीर को जरूरत है जितना सरीर खाना मांगता है उतना ही हम लोगों को खाना खाना चाहिए ठीक है यह नियम का दूसरा है तीसरा अंग क्या है सब इनि हम लोगों को भूख प्यास सर्दीगर्मी अधिदवन्दों को साहिए धिक कर कटिन बर्त का पालन करने मोक्ति को सहे करके इंए हम लोगों क्या कर या या जो उतनिसाद हैं जो वेद हैं जो पुरान हैं उन लोगों को हमको पढ़ना चाहिए हम लोगों को बड़े जो वेद हैं पुरान है गीता है उपनेता है उन लोगों को पढ़ना क्या है नियम का चौथा पाठ है नियम क्या है जो भी वेध है जो पुरान है उन लोगों को हम लोगों क्या करना चाहिए और नियम का पांचवां अंग क्या है इस्वर प्राणी धान क्या है दिख फल की कामना नहीं करना चाहिए पांचवा नियम क्या बता है कि हम लोगों को भाई अच्छे से कर्म करो तो फल की इच्छा नहीं करना चाहिए बीना फल की इच्छा किये व्यक्ति को अच्छे कर्म करने चाहिए भाई फल की इच्छा मत करो बीना इच्छा के आपको क्या करना चाहिए भाई इच्छा मत कहा हैं, यह पांच नियम है, अगला आसन के दिखिए, महर्ति पतंजली ने परिभासित करते हुए आसन बता है, यहीं हम लोगों को सुबह उठ करके आसन, प्रानायाम, योग, जो है योग है, वो सारे करना चाहिए, आसन कहा है, जो योग प्रानायाम है, जो आज तब सुब प्राणायाम करना है, अगला क्या प्रात्रारायाम करो without प्राणायाम करना है, प्रानायाम करना चाहिए। अर्धात प्राणायाम योग काुत नियम है. प्राण यानि स्वास, यानि हम लोगों को अपने सास पर नियंतन करना चाहिए, प्राणायाम, फूबय उठकर के वही सास छीचो नीचो छोड़ो, उपर छोड़ो, यही है प्राणायाम, यही है प्राणायाम, यही है प्राणायाम, यही है प्राणायाम, यही है प्राणाया के अनुलोंभीव में जो ता वी साद वाद कनी हमारा क्या प्रत्य हार्अर यहीं, भीशय से शम्बंदीत रही तो इंद्रियों के चित को रूप में होना चाहिए यनि हम लोगों को इंद्रियों के कंट्रोल में नहीं इंद्रियों का व्यापार तब होता है जब चित पर व्यतोत होता प्राणायाम के तहत अबद यहीं व्यक्ति को अपने इंद्रियों पर कंट्रोल लगना चाहिए यही प् किसी एक देश चित को एगा कर यानि अपने मन को एक जगह पर लगाना क्या है कि व्यक्ति को अपना पूरा मन अपना पूरा ध्यान किसी एक चीच पर लगाना ही क्या है धारना है ठीक है कहने का आसाया कि चित को नाभी चक्र को फिर्दय कमल को मतिष को प्रकास कुझ को नासिका को जीवा के अगरभाद आदि अस्थानों की परतिमा आदि वाय विशय इस्तित हो करके द्रिन ह धारना है धारना योग की असली कुझी क्या है जो धारना क्या है धारना ही क्या बताएगे योग की किसी योग की क्या है असली कुझी बताएगी अस्तांग योग यानि आठ योग है धारना है यानि किसी चीज़ को धारन करना धारन करते हैं धारन करते हैं वही क्या है धार द्यान करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं जैसे देखाऊगा ना जो रिसी मोनी होते हैं ऐसे बैट जाते हैं और आक बंद कर लेते हैं और अपना किसी चीज पर ध्यान लगाते हैं वही हमारा जिसको हम लोग इंग्लिश में meditation कहते हैं क्या कहते हैं जी इसी को हम लोग क्या कहते हैं meditation कहा जाता है ज्यान का आर्थ है धै विशय को निरंतर मनन करना अर्थात उसी विशय को लेकर के विचार करना कहने का आसाई या है कि नाभी चक्र आधी अस्थानों में ज्यान बृत हो करके ध्यायकार चितवृत एकाग्रता को ध्यान कहा गया यानि व्यक्ति को अपना एकाग्र हो करके एक मन हो करके एक जगा पर मन लगाना चाहिए वही क्या ध्यान जिसको meditation बोला जाता है पीविंगी शुनने देखा कि वहाँ पर कोई व्यक्ति विए आख बंद करके किसी जीज पर ध्यान लगाता है ठीग है यानि हमें किसी एक चीज पर क्या पूरी तरीके से ध्यान लगाने की बात कही जा रहे है अगला देखेगा क्या सातवा समाधी क्या है सातवा बल्की प्रकाशित होता है अरखात सुयम के शुरूप को सुन्ने हो जाता है सब समाधी कहलाती है ध्यान की अवस्था तीन बातों में कीश्टिती पर है ठीगे उनी की भनक प्रकार से बहुत ध्यान लगाया और इक प्रकार से उन्हों ने समाधी लेकर कि व्यक्ति क्या करता है अपने सरीर को धीरे-धीरे छोड़ देता है और उसकी आतमा उसके सरीर से निचल जाता जी इसी को हम लोग लगाते थे और इतना लंबे-लंबे समय लगाते थे उनका ज्यान इतना होता था कि वहीं बैठे-बैठे वह अपने सरीर को छोड़ करके चले जाते थे सरीर उनका वही रहता था आतमा उरकर के चली जाते थे इसी को हम लोग को डिया समाधी समाधी मतलब पता कि एक समय के बात रेखती जब आन्वाहतना फिर इतना ज्यादा उसमें रम जाता है को आपने जब उसकी डेथ उती तो वह नहीं वहा बलकि वहां उससमें शरीर में जो ज़जान है जो आत्मा है वह स्वेम ही साइब को फोड़करके उपर निकल समाधी योग का आठ्वानियम क्या है समाधी यही क्या है कि आहीं सटांग योग में पड़कर के आप लोगों को जरूर जाना है अगर मैं बात हूँ तो आज मैंने इस class में आपको chapter number 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यानि अभी तक मैंने इसमें आपको 10 chapter पढ़ा दिया है इससे पहले मैंने 3 chapter पढ़ा दिया था जिसकी वीडियो आप जाकर channel पर देख सकते हो देखो यह channel है अगर आप लोग channel पर आओगे ना तो आपको यहाँ पर channel पर आजाना आपको direct तहाँ पर जाना playlist में ठीक है जैसे आप लोग playlist में जाओगे ना तो आपको यही पर BSKG 172 ए रहा BSKG 172 की एक playlist है जिसमें अभी तक एक वीडियो है ठीक है दिखरा लेकिन आप यहाँ पर दो वीडियो हो जाएगा क्योंकि आप दूसरी class भी हो गई ब्लोग नंबर एक में ना तीन चेप्टर थे मैंने तीन चेप्टर पढ़ा दिया था है और आज की class में मैंने सबको जरूर पढ़ा दूगा और यह class आपके लिए लगातार चलती रहेगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर आपका कोई सवाल है तो आप मेरे से जरूर पूछ सकते हैं और अगली class भी आप सबको बहुत जल्द मिलेगी और यह मैं पूरी class आप सबको जरूर पढ़ा दूगा और इसको अच्छे से पढ़के जाएए समझ के जाएए और इसी से आपका जो इज़ाम है आराम से पास हो जाएगा और आपको किसी परकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है ठीक है